हेलो एवरीवन, मैं नीलम तिवारी आप सभी का Magnet Brains में बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। Magnet Brains एक ऐसा चैनल है जहाँ पर आपको किंडरगार्टन से लेकर ट्वेल्थ क्लास तक के सारे वीडियोस बिल्कुल फ्री अवेलेबल करवाए जाते हैं। और ऐसा नहीं है कि आपको स्टार्टिंग के दो वीडियोस देखने के बाद में आपको कोई भी सब्सक्रिप्शन चार्ज देना पड़े, या फिर आप ऐसा सोचें कि भाई अब हमने दो वीडियोस देख लिए हैं, अब बाकी का सब्सक्राइब करने के लिए आपको पैसे देना है, ऐसा नहीं है। आप चाहे हमारा चैनल सब्सक्राइब कीजिए, फ्री में करेंगे आप, आप ऐप डाउनलोड करेंगे, आप वेबसाइट पे जाएंगे तो वहाँ पर रजिस्टर भी करना हो तो फ्री में कर सकते हैं, कोई चार्ज नहीं मिल सकता है। आप Magnet Brains पर अपनी चाहे एनटीएसई हो, ओलंपियाड हो, एनसीईआरटी हो, ग्रामर हो, भाई जो भी चीज़ पढ़ना है आपको सब कुछ बिल्कुल फ्री में अवेलेबल करवाई जाती है। यही Magnet Brains चैनल का एक लक्ष्य भी है। और अच्छा, आप देखिए नई नई जानकारियाँ आपको जुटानी है तो यूट्यूब पे तो मिल ही जाती हैं, नहीं तो आप फेसबुक को भी ज्वाइन कर सकते हैं। फेसबुक जो ग्रुप है, इंस्टाग्राम का ग्रुप है और हमारा टेलीग्राम का भी बना हुआ है, तो आप किसी को भी आप ऐड कर सकते हो, वही ऐड हो जाओ, जानकारियाँ मिलेंगी आपको, नई नई नोटिफिकेशन मिल जाएंगी, तो बिल्कुल फ्री में है काम, तो कर सकते हो आप, ठीक है ना। तो जैसे कि Magnet Brains test paper series में हमने आपको पहला पार्ट जो सुभाषितानी है उसको करवा दिया है। अब आज हम आपको टेस्ट पेपर कौन सा है, द्वितीय पाठ का, उसका हम उसको हल करवाएंगे, सॉल्यूशन पूरा करवाएंगे। अच्छा, तो द्वितीय पाठ जो है वो है किसका? वो है Bilasya Vani Na Kadapi Me Shruta। अब इसका थोड़ा सा जब तक हमें भाई ये जो द्वितीय पाठ है है क्या, इसको हम समझ लें, तब तो भाई इसका हम टेस्ट पेपर आपको हल करवाएं। हालांकि एनसीईआरटी जब हमने हल करवाई है, द्वितीय पाठ पूरा अच्छे से समझा दिया है, फिर भी इसका पाठ का पहले नाम सुनेंगे। हम लिखा है बिलस्य वाणी, यानी बिल की वाणी। अब बिल कौन सा? वो वाला बिल नहीं जिसमें पैसे का टोटल होता है, वो नहीं, पैसे वाला नहीं, ठीक है ना। यहाँ पे बिल का मतलब है गुफा। अब गुफा की वाणी यानी आवाज, ना यानी नहीं। अब लिखा है कदापि। कदापि शब्द किससे मिलकर बना है? कदा का अर्थ हुआ कब और अपि का अर्थ हुआ भी। अपि का अर्थ क्या हुआ? भी। तो अब इन दोनों शब्दों का अर्थ क्या हो गया कि कब भी ना कह के हम क्या कह देते हैं, कभी भी। हिंदी में क्या कह देते हैं, कभी भी। तो भैया कदापि जो दो नौ शब्द लिखे हुए हैं, जहां पे भी दिखे समझ जाना, कदा का अर्थ होता है कब, अपि का अर्थ होता है भी, दोनों को मिलाया तो कभी भी शब्द मिल गया। तो बिल की वाणी नहीं, कदापि यानी कभी भी, मैं श्रुता मेरे द्वारा सुनी गई, मेरे द्वारा, मेरे द्वारा कभी भी गुफा की आवाज नहीं सुनी गई। इतना समय हो गया लेकिन फिर भी मैंने गुफा की वाणी को, आवाज को मैंने कभी नहीं सुना। अब ये कहानी किसकी है? जिसने भाई किसने ऐसा कहा कि मैंने तो इतना जीवन निकाल दिया लेकिन गुफा की आवाज को तो मेरे द्वारा कभी नहीं सुना गया। तो ऐसा किसने कहा है? ऐसा ये जो कहानी है सिंह और श्रृगाल की है। सिंह यानी शेर, श्रृगाल या सियार की है। अच्छा, ये दोनों ही क्या होते हैं, इसके, इस कहानी के पात्र हैं दोनों। तो ये जो वाक्य वाक्य कहा गया है, ये जो बात कही गई है श्रृगाल के द्वारा कही गई है। तो ये कहानी क्या है, इसको हम सुनाएंगे तो मजा आएगा। अच्छा, मैं क्या हो जाता है, मैं शब्द का अर्थ क्या है, मेरा, मेरी। अब आप कहोगे मेरा, मेरी, मेरे तो मम से बनता है। तो भाई जो ये जो शब्द है मम या मैं आए कहाँ से हैं, अस्मद के शब्द रूपों से। कहाँ से आए हैं, अस्मद के शब्द रूपों से। अच्छा, ये अर्थ क्या होता है, मैं। अस्मद का अर्थ क्या होता है, मैं, यानी आई, जो स्वयं के लिए प्रयोग करते हैं, ठीक है, उसको कहते हैं। अब जब इसका हम षष्ठी विभक्ति में रूप देखते हैं तो अस्मद शब्द हमारा क्या बनता है, बोले प्रथमा में बनता है हमारा अहम, द्वितीय विभक्ति में बनता है माम, तृतीया में बन जाता है मया, चतुर्थी में बन जाता है मई, हमारा क्या बनता है मह्यम, फिर पंचमी में बन जाता है अस्मद, फिर इसके मत, अस्मद तो बहुवचन में बनता है मत, और षष्ठी में बन जाता है हमारा मम, और एक विकल्प से में भी बनता है। दोनों का ही अर्थ होता है। भाई षष्ठी विभक्ति है तो या तो काकी के जोड़ेगा तो मैं का मैं की मैं की नहीं कह के हम कहते हैं मेरा मेरी मेरे, या तो षष्ठी विभक्ति उस मूल शब्द में काकी के का अर्थ जोड़ देती है या फिर रारी री जोड़ देती है। तो यहाँ पे षष्ठी विभक्ति का अर्थ निकलेगा मैं, मैं मैं का कहोगे नहीं, कहेंगे मेरा, मेरी या मेरे। और मैं भी जब विकल्प से इसका ही रूप बनता है तो इसका भी अर्थ होता है मेरा, मेरी, मेरे, ठीक है ना। तो यहाँ पे षष्ठी विभक्ति याद रखिएगा कि मेरा, मेरी, मेरे का अर्थ हमारा अस्मद शब्द से आया है। यानी जहाँ हम कहते हैं ना कि आकाश, अंबर, गगन एक ही बात होती है, फूल कह लो, पुष्प कह दो, सुमन कह दो, बात तो एक ही है कि फूल के बारे में बात हो रही है। ऐसे ही मम का अर्थ भी मेरा होता है और मे का अर्थ भी मेरा मेरी होता है, ठीक है। षष्ठी विभक्ति का रूप है ये। तो अर्थ क्या निकल रहा है कि बिल की वाणी को कभी भी मेरे द्वारा नहीं सुना गया, ऐसा श्रृगाल ने कहा। तो अब यहाँ पे हम पहला प्रश्न आपसे पढ़ के पढ़े, उसके पहले थोड़ी सी कहानी सुना देते पाँच मिनट की। वो क्या है कि ये जो कहानी है इसमें सिंह और श्रृगाल होता है। तो एक वन में एक सिंह किससे पीड़ित था, भूख से बहुत व्याकुल था, उसको भाई पूरा खाना वाना कुछ नहीं मिल रहा था। अब नहीं मिला तो उसने सोचा कि मैं क्या करूं। तो एक गुफा दिखाई दी, सूर्यास्त का समय था, तो गुफा दिखाई दी तो गुफा में जाके सिंह छुप कर बैठ गया और उसने सोचा कि इस गुफा का जो भी स्वामी होगा, जो भी जानवर होगा, वो भाई शाम को तो सब अपने अपने घरों में लौट के आते हैं, तो शाम का सायं सायंकाल जो होगा उसमें आके निश्चित ही इसका कोई स्वामी आ जाएगा तो मैं उसको खा लूंगा। अब ऐसा सोचकर सिंह तो छुप कर बैठ गया। अब छुप कर बैठा हुआ था तो श्रृगाल आया। अब उस गुफा का स्वामी कौन था, श्रृगाल यानी सियार।
अब जब वो लौट के आता है तो अपनी गुफा के बाहर के बाहर से क्या देखता है कि यहाँ पे तो पैरों के चिन्ह बने हैं, सिंह के पैरों के चिन्ह। अब जानवर तो जानवर को समझते हैं, सब एक दूसरे को जानते हैं, है ना, सब भाई एक ही जगह रहते हैं तो सब एक दूसरे को अच्छे से पहचान लेते हैं। तो उसने देखा कि सिंह के पैरों के निशान अंदर गुफा में प्रवेश करते हुए दिखाई दे रहे हैं, लौटते हुए नहीं दिखाई दिए। उसने सोचा हो ना हो निश्चित ही इसके अंदर सिंह बैठा हुआ है, मेरी प्रतीक्षा करता है, कर रहा है, अरे अब तो मैं मारा गया, ऐसा उसने सोचा। तो उसने एक युक्ति लगाई कि मैं कैसे पता करूं कि इसके अंदर सिंह अभी भी है या नहीं। तो वो थोड़ी दूर जाके, गुफा से थोड़ी दूर जा कर के खड़ा हुआ और उसने अपनी तेज़ तेज़ आवाज़ करना शुरू किया। शुरू करते बोला, अरे बिल, अरे बिल, अरे गुफा गुफा, मैं आ गया हूँ, क्या मुझे अब तुम अंदर आने के लिए नहीं कहोगी? तो गुफा का, अब गुफा बोलती है क्या? नहीं बोलती है। तो सिंह ने सोचा कि निश्चित ही, अब उसने फिर से बोला, क्यों गुफा क्या भूल गई हो, हमने क्या शर्त रखी थी कि मैं जब भी वापस आऊँगा तुम मेरा स्वागत करोगी, तुम मुझको पुकारोगी, तभी मैं तुम मैं अंदर आऊँगा। तो सिंह ने बैठे बैठे सोचा कि अरे ये गुफा ऐसी है, निश्चित चमत्कारी है कि इसका स्वामी जब आता है तो ये गुफा बुलाती होगी, है ना, उसको आह्वान करती होगी, तभी भाई इसके अंदर वाला जो उसका स्वामी है आता होगा। तो जब तीस जब अंतिम बार शृगाल ने कहा क्या मैं चला जाऊं क्या, क्या तुम मेरी बात सुन रही हो या नहीं सुन रही हो, मुझे पुकार रही हो या नहीं पुकार रही हो? तो सिंह ने कहा अब इसकी तो आवाज़ आ नहीं रही है, चलो मैं ही कह देता हूँ। तो सिंह ने जोर से आवाज़ करना शुरू कर दिया कि हाँ बिल्कुल आ जाओ अंदर, मैं तुम्हारा प्रति मैं तुम्हारी प्रतीक्षा कर रही हूँ, आओ अंदर। अब भाई जैसे ही सिंह ने अपनी गर्जना करके उसको बुलाना शुरू किया, अब तो शृगाल को समझ में आ गया कि इसके अंदर शेर बैठा हुआ है। और सारे जो भाई गुफा में से जैसे ही सिंह की तेज गर्जना की आवाज़ आई तो और भी आसपास के जो जानवर थे वो भी भाग गए डर के, डर से भयभीत होकर। और शृगाल ने कहा मेरा तो इतना पूरा वन में रहते रहते पूरा मैं तो बुढ़ापा भी आ गया और मैंने लेकिन बिल की वाणी आज तक नहीं सुनी, मैंने आवाज़ नहीं सुनी कि गुफा कभी भी आवाज़ करती होगी। तो इस तरह से ये कहानी हो जाती है पूरी, ठीक है ना। और अच्छा इसका एक शिक्षा जो है वो क्या है, वो ये मिल रही है कि भाई मुसीबत कभी भी आ सकती है, किसी रूप में भी आ सकती है, लेकिन मुसीबत में पड़ने से पहले ही अगर हम सोच विचार के कोई काम कर लें तो हम दुख को नहीं प्राप्त करते हैं। अर्थात यानी कोई भी आने वाला हो सकता है, कोई दुख आने वाला हो, लेकिन हम उसके लिए मानसिक रूप से हम पहले से ही तैयारी तैयार रहते हैं तो हमें कष्ट नहीं मिलता है, है ना। यानी हमें पहले से ही तैयार होना चाहिए हर एक तरह की, सुख भी आए दुख भी आए, लेकिन हम हर तरह से तैयार हों, ठीक है ना। तो ये इस कहानी का क्या था, एक सारांश था। तो अब आपको समझ में आ गया होगा। तो अब अगर हम प्रश्न पढ़ेंगे तो आप उत्तर बताएंगे।
बताएंगे ना। तो चलिए पहला हम प्रश्न जो लिखा हुआ है प्रदत्त विकल्पेभ्यः है, यानी अब ये बहुविकल्पात्मक प्रश्न है, यानी एमसीक्यू जैसे प्रश्न है, तो इनमें से तीन में से जो सही उसका उत्तर दीजिएगा। यानी प्रदत्त यानी दिए हुए, दत्त यानी देना, दा धातु से बना है दत्त यानी दिए हुए, प्रदत्त नी प्रदान किए हुए विकल्पों में से शुद्धम पदम चित्वा, शुद्ध पद को चुन करके एक पदेन प्रश्नानान उत्तर, एक पद वाले प्रश्नों के उत्तर दीजिए। अब इनको या तो देखिए ऑप्शन में मिल जाए तो, तो अच्छी बात है, कभी-कभी एक पद में उत्तर ही अकेला देने को आ जाए तो हमें वो सही पद को ढूंढ लेना है, ठीक है। तो पहला प्रश्न है शृगालः रात्रौ कुत्र वसति स्म। शृगाल जो है वो रात्रि में कहाँ रहता था? कहाँ रहता था बताइए? वने, वन में रहता था। अब कुत्र जहाँ शब्द आ जाए प्रश्न में समझ लेना कि इसमें इसका अर्थ क्या निकल रहा है। पूरे प्रश्न को पढ़ने के बाद में प्रश्नवाचक शब्द से पूछा कीजिए कि पहले आप बताओ कि क्या उत्तर सही आना चाहिए। कहानी हमने पढ़ी है, कहानी हमने पढ़ी है, लेकिन हमें हमेशा ध्यान कीजिए कि जो उत्तर आना है उसमें सही विभक्ति क्या आई, इसको जरूर ध्यान रख लीजिए। क्यों? क्योंकि हमें जो उत्तर देना होता है वो एक पद में देना होता है, शब्द में नहीं देना होता है। और पद और शब्द में क्या अंतर है? कहेंगे वन हमारा क्या है? शब्द है। और वन में जब विभक्ति लग जाए तो वन हमारा जब वनम बन जाता है, यानी विभक्ति से युक्त होता है, तब वो पद बन जाता है। राम शब्द है, राम पद है। बालक शब्द है, बालकः पद है। और उत्तर आपको पद में देना है, ना कि शब्द में। तो यहाँ पे लिखा है रा शृगालः, प्रथमा विभक्ति में है, नाम है, या फिर कर्ता भी बन रहा है क्योंकि रहने की क्रिया शृगाल कर रहा है। शृगालः रात्रौ, रात्रि शब्द में का यहाँ पे कौन सी विभक्ति है? सप्तमी विभक्ति है, तो मैं पर का अर्थ निकल रहा है। शृगालः रात्रौ कुत्र वसति स्म, कुत्र यानी कहाँ रहता था, स्म लगा हुआ है, वसति का अर्थ है कि रहता है, लेकिन इसम था तिथि का अर्थ जोड़ देता है। भाई यहाँ पे ये लट लकार की क्रिया दिख रही थी, तीतः अंति है का अर्थ निकलना चाहिए था, लेकिन नहीं निकल रहा है क्योंकि ये जो इसमें लिखा हुआ है ना, ये था तिथि का अर्थ जोड़ देता है उसमें। तो हमारा प्रश्न बनता है शृगालः यानी जो सियार है, रात्रि में कहाँ रहता था, कहाँ रहता था? तो वन। अब हम देखें कुत्र जहाँ पे शब्द देखें, आपको अभी तो ये तो चलो ऑप्शन मिल रहे हैं, लेकिन प्रश्न के उत्तर देना भी हम आपको सिखा रहे हैं कि कुत्र कहीं पर भी लिखा हुआ हो और उसका जब आपको उत्तर लिखना हो तब यहाँ एक बात जरूर देख लेना कि कुत्र के बाद गम धातु से संबंधित कोई धातु तो नहीं लिखी है, यानी गम, गच्छ, अगच्छ, गच्छेत, भाई गम धातु से जुड़ी यानी जाने की बात जहाँ हो रही हो, कुत्र के बाद गम धातु तो नहीं लिखी हुई है। अगर कुत्र के बाद गम धातु लिखी हुई है तो उत्तर आपका द्वितीय विभक्ति में आएगा।
किसमें आएगा? द्वितीय विभक्ति में आएगा। प्रश्न के उत्तर देना सिखा रहे हैं, विकल्प ना हो स्वयं से उत्तर कैसे लिखोगे वो बता रहे हैं, है ना। ऐसे उत्तर तो, प्रश्न उत्तर तो बहुत सब कुछ करवा देते हैं, सब याद करवा देते हैं, लेकिन अंत में बच्चों को रटना पड़ता है और हमें रटवाना नहीं है आपको, समझ गए। हाँ, लिखा है शृगालः रात्रौ कुत्र वसति, इसमें यानी कहाँ रहता था। अब कहाँ को अगर आप बताओगे तो किसी ना किसी स्थान की बात आएगी। स्थान क्या बनता है? क्रिया का आधार, यानी काम करने का आधार। अब रहने का आधार तो होगा, कहीं तो रहेगा, कोई स्थान तो निकलेगा। अब आधार निकला है तो आधारो अधिकरणम और अधिकरणे सप्तमी, अधिकरण में सप्तमी विभक्ति आती है। भाई सूत्र से आ रही है इसलिए हम ये सारी चीजें बता रहे हैं कि कुत्र के स्थान पे जो आप उत्तर लिखेंगे उसमें आपको सप्तमी विभक्ति लगाना है। वो हम इसलिए बता रहे हैं कि अगर ये विकल्प आपको ना दिए हो और आपको स्वयं उत्तर लिखना हो तो आप कैसे लिखेंगे। अगर जैसे हमने पूछा शृगालः यानी जो सियार है रात्रि में कहाँ रहता था, तो आप कहोगे बिल में रहता था। कहाँ रहता था? बिल में। गुफा को यहाँ पे बिल कहा गया है, ठीक है ना। तो अब हमने कहा कि अभी ये भी बात आपको बताएंगे कि क्यों हमने कहा कि गच्छ धातु हो तो द्वितीया लगा देना, वो भी बताते हैं। तो हमने कहा कि बिल में रहता था, तो बिल शब्द तो शब्द हुआ इसमें, क्योंकि अभी तक कोई विभक्ति तो लगी नहीं है। भाई विभक्ति जब तक नहीं लगेगी, प्रत्यय नहीं लगेंगे, सुबंत प्रत्यय नहीं लगेंगे, ये पद नहीं बनने वाला है, नहीं बनने वाला है। सुबंत प्रत्यय कौन से होते हैं? जो शब्द रूपों में देखा है तो बालक में कहीं विसर्ग लग गया, कहीं औ की मात्रा लग गई, कहीं पे बड़े आ की मात्रा विसर्ग लग गए। मूल तो इनके जो प्रत्यय होते हैं वो अलग होते हैं, सु औ जश इस प्रकार के होते हैं, अम औ शश इस प्रकार से बन जाते हैं। लेकिन यहाँ पे आपको सरल भाषा में हम आपको बता रहे हैं कि जो बिल शब्द है इसमें हमें विभक्ति लगानी है, यानी शब्द रूपों में जो परिवर्तन होते हैं, जो विसर्ग, कहीं औ की मात्रा, कहीं माँ हलंत, ये सब चीज़ें, तो इसमें भी हमें वही करना है। इसमें अब कौन सी लगानी है, क्योंकि कुत्र है तो जो बिल है उसमें सप्तमी विभक्ति लगानी है। तो बिल शब्द कैसा बन रहा है? बोले अकारांत शब्द बन रहा है। और अकारांत के नपुंसक लिंग के देख लो चाहे पुल्लिंग के देख लो, एक ही बात है, तृतीया से सप्तमी तक एक ही जैसे रूप बनते हैं। तो बालक सप्तमी विभक्ति एक वचन में रूप बनाता है बालके, या फल देख लो तो फल भी बनता है फले, तो हम इसमें सप्तमी विभक्ति लगा देंगे, उत्तर हमारा बनेगा बिले। क्या बन जाएगा? बिले, क्योंकि रात्रि में वो कहाँ रहता था? बिल में रहता था, तो ये बिल हमारा सही उत्तर हो जाएगा। लेकिन एक ही मात्रा उसमें मैं का अर्थ जोड़ देगी। ले अच्छा, ये तो हो गया बिले शब्द, ठीक है। अब यहाँ पर हम एक और आपसे बात बता रहे थे कि जैसे अगर इसी प्रश्न में ये लिखा है शृगालः रात्रौ कुत्र के स्थान पे, मतलब याद रखना कि कुत्र के स्थान पे जब भी आप कोई उत्तर लिखेंगे उसमें आप सप्तमी विभक्ति लगा देंगे। और वो विभक्ति कब लगा पाएंगे? शब्द रूप याद करके। शब्द रूप याद कीजिए बेटा, क्योंकि बिना उसके कोई कुछ नहीं होने वाला। संस्कृत फिर रटना पड़ेगी और रटन रटने की कोई ज़रूरत नहीं है, सरल है। शब्द रूप भी बहुत एक दूसरे से मिलते जुलते होते, जल्दी याद हो जाएंगे। चलिए यहाँ लिखा है शृगालः शृगालः रात्रौ कुत्र गच्छति। अब यहाँ पे अगर हमने यहाँ पे कुत्र के बाद में अगर हमारी जो धातु है, अगर यहाँ लिख दिया गच्छति स्म, कहाँ जाता था। अब हालांकि इस कहानी में नहीं है, हम एक आपको उदाहरण बता रहे हैं कि शृगालः रात्रौ कुत्र गच्छति स्म। तो यहाँ पे अभी देखिए कुत्र के बाद में गच्छ धातु थी, गम धातु थी, नहीं थी ना, तब तो हमने सप्तमी विभक्ति लगाएंगे इसके उत्तर में, समझ गए। लेकिन अगर कुत्र के बाद में अगर जो पहले क्या देखना, क्रिया देखना कि कुत्र के बाद में क्रिया जो हो रही है, काम जो हो रहा है, वो कहीं जाने वाला काम तो नहीं हो रहा है। अगर जाने वाला काम होगा तो एक गत्यर्थे द्वितीय सूत्र होता है। कौन सा होता है? गत्यर्थे द्वितीय, यानी जाने के अर्थ में आप क्या द्वितीय विभक्ति लगाएंगे। जहां जाने की बात हो रही होगी उस स्थान में आप सप्तमी ना लगा के, भले ही वो स्थान ही है लेकिन फिर भी जाने की बात है तो गत्यर्थे द्वितीय कहेगा कि कुत्र का जो उत्तर आना है उसको आप द्वितीय विभक्ति लगाइएगा। तो यहाँ पे भी कुत्र की जगह पे स्थान ही बनना था, लेकिन कि रात्रि में शृगाल रात्रि में कहाँ जाता था? आप कहोगे वन में जाता था, गुफा में जाता था। तो यहाँ पे जो गुफा जो शब्द होगा, बिल जो शब्द होगा, उसमें आप द्वितीय विभक्ति लगाएंगे और लिख देंगे बिलम। समझ गए? अर्थात हमें कुत्र के स्थान पे सप्तमी का तो ढूंढना ही है, लेकिन अगर कभी ऐसा हो जाए कि कुत्र के बाद जब अगर जाने की बात हो रही हो तो उस जाने के स्थान में सप्तमी नहीं आके द्वितीय लगा दी जाती है। तो इसमें हमारा पहला जो उत्तर बनेगा वो हो जाएगा बिले। ठीक है, चलिए, सिंह गुहायाम कदा आगच्छति। सिंह जो है गुफा में, कदा यानी कब, कदा अब समय आए, समय में तो सप्तमी विभक्ति का उत्तर आता ही है। कदा, कदा का अर्थ क्या होता है? कब। ये लिखते जाइए, ये अव्यय है, प्रश्नवाचक शब्द क्या है? ये अव्यय है, इनके अर्थ याद रख लीजिए, क्योंकि जिससे हमें पता हो जाए, कहीं पे भी हमें शब्द मिल जाए, कहीं पे भी हमारा प्रश्न मिल जाए, तो हम समझ जाएं कि हमें उत्तर जो आ रहा है उसको हमें किस विभक्ति में लिखना है। ठीक है ना। कुत्र का अर्थ क्या होता है? कहाँ, और इसके जो उत्तर बनते हैं उनमें या तो सप्तमी लगाई जाती है या फिर अगर गम धातु है तो द्वितीया लगाई जाती है। ठीक है, अब इसके बाद कदा, कदा का अर्थ भी क्या होता है? कब। क्या होता है? कब। इसका भी जो उत्तर होता है वो भी सप्तमी विभक्ति में आता है, क्योंकि समय की बात हो रही है। ठीक है, तो यहाँ पे लिखा है कि सिंह गुहायाम, गुहा शब्द का गुहा या बिल दोनों ही चीजें गुफा के लिए प्रयोग हुई हैं। अब बिल शब्द अकारांत है और गुहा शब्द आकारांत है, बड़े आ की मात्रा से अंत हो रहा है, तो लता जैसे इसके रूप बनेंगे, बालिका जैसे रूप बनेंगे। अब गुहा शब्द में क्या लगा है? याम। अब याम कहाँ लगाया जाता है? लता के शब्द रूपों को देखो तो सप्तमी विभक्ति में बनता है लता याम, तो यहाँ भी बना है गुहा याम, तो सप्तमी है तो मैं पर का अर्थ निकल रहा है। अर्थ क्या बना इसका कि सिंह यानी शेर किसमें? गुहा में, यानी गुफा में। कब आ, आता है? आगच्छति आता है, तीतः अंति है, स्म नहीं लगाए तो थाती का अर्थ नहीं जोड़ रहे हैं। आगच्छति कब आता है? सहसा अचानक आता है, मध्याह्ने यानी मध्य में, दिन के मध्य में आता है, या सूर्यास्त समय, ये सूर्य अस्त समय में आता है, कहेंगे सूर्यास्त के समय पे आता है। तो देखिए समय शब्द में सप्तमी विभक्ति है, तो ये हमारा उत्तर बन जाएगा। अगर आपको कभी विकल्प ना दिए हो तो आप क्या कहोगे? सिंह गुफा में सूर्यास्त के समय आता है, तो सूर्यास्त लिख दीजिए। सूर्यास्त शब्द कैसा हो गया? सूर्यास्त हो गया। और समय लिखना है सूर्यास्त के समय पर या मैं, तो मैं पर का अर्थ जोड़ना है तो समय शब्द में आपको सप्तमी विभक्ति लगा देना है, तो कदा या कुत्र के स्थान पे सप्तमी विभक्ति का आपका उत्तर बन जाएगा, ठीक है ना। अगर विकल्प नहीं दिए हो तो, क्योंकि भाई आठवीं कक्षा है, छठवीं, सातवीं, आठवीं, नौवीं, ये कक्षाएं ऐसी हैं कि लोकल होती हैं, बोर्ड से तो पेपर आता नहीं है कि एक ही पैटर्न है, भाई टीचर हैं किसी भी प्रकार का दे सकते हैं, तो हमें उत्तर देने का तरीका आना चाहिए, फिर बनाना तो सब सिखा देंगे हम आपको। आगे लिखा है कह अचिंत्यत, यानी कौन सोचता है, अहो विनष्टो अस्मि, अरे विनष्टो अस्मि, मारा गया हूं मैं तो, अरे मैं तो मारा गया, ऐसा किसने सोचा था। कह यानी कौन, अचिंत्यत, अब कह शब्द से पूछो भाई, तीन चीजें पूछ लो इससे। ये जो कह शब्द है किम का रूप है, किम का अर्थ क्या होता है? क्या या कौन। एक ये प्रश्नवाचक शब्द है जो कि क्या होता है, जिसकी लिंग भी है, विभक्ति भी है, वचन भी है, अलग अलग बने हुए किम के शब्द रूपों। पुल्लिंग के लिए अलग रूप बनते हैं, स्त्रीलिंग के लिए अलग बनते हैं और नपुंसक लिंग के लिए अलग बनते हैं, जैसा कि व्याकरण में हम करवा चुके हैं। जब भी समय मिले प्रश्न उत्तर स्वयं से लिखना सीखना है तो किम के शब्द रूप याद कीजिए। बार बार कह रहे हैं कि शब्द रूप याद कर लो। देखो बेटा, बिना उनके कुछ नहीं होने वाला है। हम कुछ भी कितना भी बोलते रहे नहीं समझ में आएगा जब तक कि शब्द रूप आप नहीं करोगे। अब कह से हमने पूछा, बताओ भाई लिंग विभक्ति वचन क्या है, तो कह कहेगा मैं तो किम के शब्द रूपों से आया हूँ। किम का अर्थ होता है क्या और कौन, और ज, जब इसके पुल्लिंग के लिए प्रथमा विभक्ति में रूप बनते हैं तो प्रथमा विभक्ति में किम अपना रूप बना देता है कह, कऊ और के। तो के कहाँ आता है? प्रथमा विभक्ति के एक वचन में। किम के पुल्लिंग वाले शब्द रूपों में, किन में? पुल्लिंग वाले शब्द रूपों में एक वचन में रूप बनता है कह। अर्थात अब ये हमसे क्या कह रहा है, इसका लिंग विभक्ति वचन पहचान के हमने क्या कर लिया, हमने ये कर लिया, हमें उत्तर पता चल गया कि उत्तर में हमें कौन सी विभक्ति लगानी है। इसने हमें बता दिया कि जो उत्तर आने वाला है वो पुल्लिंग का आने वाला है और उसमें आपको प्रथमा विभक्ति एक वचन लगाना है। तो प्रश्न किसने पूछा है कि कह अचिंत्यत, कौन, किसने सोचा, किसने सोचा था अहो विनष्टो अस्मि, मैं तो मारा गया, मैं तो मारा गया, ऐसा किसने सोचा था?
श्रृगाल ने सोचा था। तो श्रृगाल शब्द में अब आपको प्रथमा विभक्ति एक वचन लगा देनी है, अर्थात अब आप लिखिए, क्योंकि शब्द रूप अब आपको कैसा बनाना है भाई, 24 जो हर एक शब्द के 24 24 रूप बनते हैं, तो उनमें से आपको 24 में से कौन सा एक उठाना है, कहेंगे आप प्रथमा विभक्ति एक वचन वाला। तो ये हो गया श्रृगाल। श्रृगाल शब्द कैसा हो गया? अब आप कहोगे हमने तो बालक की याद किए, श्रृगाल के थोड़ी ना किए, कि सिंह के भी करें हम, श्रृगाल के भी करें, गज के भी करें, अश्व के भी करें, कौन कह रहा है कि करो, वानर के भी करें, कौन कह रहा है करो, हमने तो कहा बालक के कर लो बस, बालक के करने से सब हो जाएगा, वो बिल्कुल हो जाएगा। कैसे हो जाएगा? बोले बालक अकारांत शब्द है और अकारांत जितने जितने भी आपको पुल्लिंगवाची शब्द मिलेंगे सबके बालक जैसे ही रूप बनेंगे। तो बालक प्रथमा में क्या बनता है? प्रथमा विभक्ति में बालक के रूप क्या बनते हैं? बालक अपना रूप बनाता है बालकः, बालकौ, और बहुवचन में बनाता है बालकाः, ठीक है ना। तो प्रथमा विभक्ति का एक वचन का रूप बनता है हमारा बालकः, तो श्रृगाल भी बन गया श्रृगालः, बस हो गया, उत्तर मिल गया, ठीक है। अब उत्तर आप कहोगे लो यहाँ तो हमें तो श्रृगाल मिला ही नहीं, अब आप कहोगे श्रृगाल तो नहीं मिला, तो दधिपुच्छ किसका नाम था? कहानी पढ़ी है कि नहीं पढ़ी है? हमने पढ़ाई है कि नहीं पढ़ाई है? पहले ये बताओ, पढ़ाई है ना। यहाँ पे खरन खर किसका नाम था? सिंह का नाम था। और दधिपुच्छ किसका नाम था? श्रृगाल का नाम था। तो दधिपुच्छ उसका नाम दे दिया कि दधिपुच्छ अचिंतयत, दधिपुच्छ ने सोचा, क्या सोचा कि अहो विनष्टो अस्मि, मैं तो मारा गया, इसके अंदर तो सिंह है, उसने निशान देख लिए पैरों के, ठीक है। तो चाहे उसका नाम लिखना हो तो श्रृगालह लिख देना या दधिपुच्छ लिख देना, आपको उत्तर हमने बता दिया कि इस तरह से आपको उत्तर बनाना है, ठीक है। चलिए, गुहाया स्वामी कह, गुफा का, गुहा याह। अब देखिए गुहा शब्द लिखा हुआ है, गुहा कैसा है? गुहा किसको कहते हैं? गुफा को। किसको कहते हैं? गुफा को। डेन, इंग्लिश में क्या कहते हैं हम? डेन कहते हैं, पेन नहीं है, डेन है। डेन मतलब गुफा, ठीक है। अब इसके बाद गुहा शब्द कैसा बन रहा है? आकारांत, तो इसके रूप कैसे बनेंगे? लता जैसे। अब लता शब्द में याह कहाँ लगाया जाता है? लता याह, तो पंचमी और षष्ठी का रूप देख लीजिए, पंचमी और षष्ठी का रूप देख लीजिए, तो पंचमी में भी बनता है लतायाह और षष्ठी में भी बनता है लतायाह। पंचमी विभक्ति का याह इसमें सी का अर्थ जुड़ रहा है और षष्ठी विभक्ति का याह इसमें लता शब्द में काकी के का अर्थ जुड़ रहा है। तो अब हम दोनों ही अर्थ लगा के देख लेते हैं कि जैसे लता शब्द जैसा गुहा शब्द बना गुहा याह, अर्थ करना समझ लीजिए तो प्रश्न के हल करना आ, आसान हो जाएगा आपको कि गुफा से स्वामी कौन था, सही अर्थ निकल रहा है? नहीं निकल रहा है। तो गुफा का स्वामी कौन था, तो ये सही उत्तर, सही वाक्य बन रहा है, ये सही बन रहा है। अर्थात ये जो या लगा है इसमें गुफा में षष्ठी विभक्ति वाला लगा, जो इसमें काकी के का अर्थ जुड़ रहा है। गुहा याह यानी गुफा का स्वामी कह, स्वामी कौन था? तो बताइए, कह शब्द फिर से कह रहा है कि मैं कहाँ से आया हूँ, पुरलिंग किम के शब्द रूपों से आया हूँ, वो भी पुरलिंग वाले शब्द रूपों में मुझे प्रथमा विभक्ति और एक वचन में किम शब्द कह बन जाता है। क्या बन जाता है? कह। उत्तर क्या कह रहा है? उत्तर कह रहा है कि पुरलिंग का ही आएगा निश्चित ही, क्योंकि जो कह है वो हमें इशारा कह दिया कि पुरलिंग उत्तर आना है, पुरलिंगवाची आना है, उसमें प्रथमा विभक्ति एक वचन लगा दो। तो गुफा का स्वामी कौन था? कहेंगे श्रृगाल था, दधिपुच्छ था। तो दधिपुच्छ शब्द अकारांत है, श्रृगाल शब्द भी अकारांत है, तो बालक जैसे उसमें प्रथमा विभक्ति एक वचन लगा दो तो श्रृगाल या फिर हम कह दे दधिपुच्छ, दोनों ही इसके उत्तर बन जाएंगे। ठीक है, बालकः जैसा रूप बना दिया। श्रृगालः कीदृशः आसीत्, श्रृगाल कैसा था? तो श्रृगाल कहेंगे कैसा था? चतुर था। बताइए चतुर था, भयभीत था या क्षुधार्त था? श्रृगाल कैसा था बताइए? तो श्रृगाल चतुर था, भयभीत तो बाद, भयभीत होता तो, तो फिर डर के मारे उसकी सब सिट्टी पिट्टी गुम हो जाती। तो यहाँ पे आ जाएगा चतुरः। कैसे बना? अब कीदृश जो शब्द है वो क्या आता है? विशेषता के लिए आता है। कीदृश जो शब्द होता है उसका अर्थ होता है कैसा या किस प्रकार का। कैसा विशेषता पूछ रही है कि श्रृगाल कैसा था? चतुर था, भयभीत था या क्षुधार्त, क्षुधा से पीड़ित था, क्षुधा से दुखी था। क्षुधा शब्द, क्षुधार्त शब्द भी किससे मिलकर बना हुआ है? देखिए क्षुधा और आर्त शब्द से, आर्तः यानी आर्त का अर्थ क्या होता है? दुखी, और क्षुधा का अर्थ क्या हुआ? भूख। भूख से दुखी। भूख से दुखी था क्या श्रृगाल? नहीं था, सिंह था। तो यहाँ पे कीदृश शब्द भी देखो कैसा बना है, कीदृश शब्द के भी रूप बनते हैं। कैसे बनते हैं? बालक जैसे ही। भाई किम के बालक जैसे, पुरलिंग के लिए जो बात बता रहे हैं, यह वह और हमारा किम कीदृश, इनके जो रूप हैं पुरलिंग वाले बालक जैसे बनते हैं। नहीं तो विश्वास नहीं हो तो एक बार जाके देखो, मिल जाएंगे आपको। तो कीदृश शब्द बना कीदृशः, बालक जैसा बालकः, उसमें विभक्ति कौन सी लगी है? प्रथमा विभक्ति एक वचन, तो उत्तर में भी आएगी प्रथमा विभक्ति एक वचन। तो चतुर बना चतुर, चतुरः। क्यों चतुर नहीं लिखा, चतुरः क्यों लिखा? क्योंकि कीदृश शब्द में जो विभक्ति है वही विभक्ति इसमें लगाई गई। समझ रहे हैं? अर्थात जो प्रश्न में विभक्ति हो उत्तर में हमें वही विभक्ति लगानी है, तभी हमारा उत्तर एक पद में बनेगा।
चलिए अब हम दूसरा प्रश्न पढ़ लेते हैं। लिखा है उचितम पदम चित्वा रिक्त स्थानानि पूर्तिम कुरुत, यानी उचित पद को चुन करके आपको रिक्त स्थानों की पूर्ति करना है। ठीक है, तो यहाँ पे फिर से देखेंगे हम कि भाई कौन सा वाक्य यहाँ पे सही आ रहा है, उसका हम उत्तर देखें। बिलस्य यानी बिल की, न कदापि में श्रुता, नहीं कभी भी मेरे द्वारा सुनी गई। तो अगर आप देखें तो इसका उत्तर आपके सामने लिखा हुआ है, आपका पाठ जो है वही लिखा हुआ है कि बताइए बिल की क्या ध्वनि ही, जरा यानी बुढ़ापा या वाणी। तो उत्तर आएगा हमारा वाणी, क्योंकि हमारा पाठ भी वही कह रहा है। ठीक है, चलिए दूसरा देख लेते हैं। इत्थम यानी ऐसा, विचार विचार करके, यह लगा हुआ है विचार्य, यानी यहाँ पे कौन सा अर्थ निकल रहा है, कर और करके का। क्यों? क्योंकि ल्यप लकार लगा हुआ है। ल्यप और इक्त्वा ये दो प्रत्यय होते हैं, ल्यप और इक्त्वा। ठीक है, अब ये क्या करते हैं, इन दोनों का ही अर्थ होता है कर और करके। जब ये किसी धातु में जुड़ते हैं तो इसके का का लोप हो जाता है, अकेला त्वा शेष रह जाता है। क्या रह जाता है? अकेला त्वा शेष। अर्थात धातु में आपको त्वा लगा हुआ दिखे, पठित्वा, दृष्ट्वा, स्नात्वा, है ना, गत्वा, जो भी दृष्ट्वा, जो भी आपको त्वा धुआ समझ समझ लब्ध्वा प्राप्त करके, तो त्वा त्वा दृश्य दृश्य में त्वा आ जाता है, त्वा की जगह पे वो जो ता होता है ना उसका टा में परिवर्तन हो जाता है। तो ये कर, क्या जोड़ देता है, कर और कर के का अर्थ जोड़ देता है। अच्छा, ल्यप प्रत्यय में लशक त्वद्यति हमारा एक सूत्र होता है, तो यहाँ पे हमारा क्या शेष रह जाता है, सिर्फ या शेष रह जाता है, अर्थात धातु में अंत में य जुड़ जाता है, और जो य होता है वो करता क्या है, उसमें कर और कर के का अर्थ जोड़ देता है। अब आप कहोगे दोनों का ही अर्थ जब एक ही था तो जरूरी क्या थी कि ल्यप या इक्त्वा अलग अलग प्रत्यय बनाने की, तो एक जो इक्त्वा प्रत्यय है वो मूल धातु में जुड़ता है, और ये जो ल्यप होता है वो धातु, बोले कैसी धातु, जिसमें उपसर्ग लगा हुआ हो, उपसर्ग वाली धातु में ल्यप प्रत्यय जुड़ता है। उपसर्ग युक्त तो कोई भी जो धातु होगी उसमें ल्यप होता है। ठीक है, यानी कर और करके का अर्थ जोड़ना है तो यहाँ देखिए, यहाँ पे वी उपसर्ग लगा हुआ है, इसीलिए यहाँ पे कर और करके का अर्थ जोड़ना था, इसीलिए ल्यप प्रत्यय लगा दिया गया, जिससे कि अर्थ बन गया विचार्य, विचार करके। ठीक है ना, तो ये ध्यान कीजिएगा, जिससे भाई हमने बोला कि यह विचार करके, अब आपने ऐसा नहीं सोचा कि मैडम ने विचार को देख के ही विचार या शब्द कैसे कह दिया, तो विचार शब्द में यह लगा है तो उसने कर और कर के का अर्थ जोड़ा उसमें। इस प्रकार का विचार करके सह यानी वह, श्रृगालस्य श्रृगाल का या श्रृगाल की या श्रृगाल के, अब क्या अर्थ निकलेगा देख रहे हैं, क्योंकि स्या लगा है श्रृगाल शब्द में, षष्ठी विभक्ति है तो का की के का अर्थ बन रहा है। ऐसा विचार करके वह श्रृगाल का अकरोत करता है या किया, अकरोत अ लगा हुआ है, किसकी भूतकाल की बात हो रही है, त तामना भूतकाल का लंग लकार का हमारा प्रत्यय दिखाई दे रहा है, ठीक है ना। श्रृगाल का अकरोत यानी करता, किया या किया था, श्रृगाल का किया, क्या किया उसने, भोजनम भोजन किया, समयम समय को किया या आवाहनम आवाहन को किया। ऐसा विचार करके उसने सह यानी उसने श्रृगाल का किया, क्या किया, आवाहन किया। तो आवाहनम हमारा सही उत्तर किया गया। आवाहन यानी उसको पुकारा, किसने, शेर ने। तो सह जो शब्द है वो किसके लिए आया है, सिंह के लिए आया है। सह का अर्थ वह भी होता है, और क्योंकि ये प्रथमा विभक्ति में रूप बनता है, तत् के पुल्लिंग के शब्द रूप याद किए हैं, सिखाए हैं हमने, छठवीं कक्षा में ही पहले ही करवा दिए। तो तत् के जो शब्द रूप होते हैं प्रथमा विभक्ति में बनता है सह तौ ते। तो सह का अर्थ होता है वह, तौ का अर्थ होता है वे दोनों, और ते का अर्थ होता है वे सब। तो सह का अर्थ वह, वे दोनों, वे सब तो होते ही हैं, लेकिन सह का ने का भी, क्योंकि प्रथमा विभक्ति है तो ने का चिन्ह भी जोड़ रही है, इसीलिए उसमें अर्थ वह ने का ना कह के हम उसने भी कह देते हैं, ठीक है ना। तो हो गया उसने श्रृगाल का क्या किया, आवाहन किया, तो हमारा आवाहन शब्द सही हो गया। चलिए उत्तर तीसरा प्रश्न देखिए, यह यानी जो सह शोभते वे शोभा पाते हैं। यह यानी जो, यह क्या का अर्थ क्या होता है, जो, इसके भी शब्द रूप बनते हैं, जरा देख लीजिए, पुल्लिंग जैसे बालक जैसे ही बनते हैं। यह यानी जो और सह का अर्थ हुआ वह या वे, शोभते वे शोभा पाते हैं। तो यह आगतम यानी आए हुए का, यह यानी जो आए हुए का, आते हुए का, सह शोभते, सही अर्थ लग रहा है क्या नहीं। अब यह यानी जो अनागतम, जो अनागतम यानी अभी नहीं आई हुई है, सह शोभते वो करते हैं, यानी या जो आवाहनम सह शोभते, जो आवाहन करते हैं वे शोभा पाते हैं। तो कहेंगे जो अनागतम, जो ना आए हुए, अभी आई नहीं है, यानी अनागतम, आगत यानी आना, आगत का गत का अर्थ क्या हुआ, जाना, आगत का अर्थ हुआ आना, तो और अनागतम यानी अभी नहीं आए हुए विपत्ति के लिए पहले से ही काम कर लेते हैं, सह शोभते वे शोभा पाते हैं। यह अनागतम सह शोभते, ये हमारा उसमें श्लोक दिया हुआ है, यह अनागतम सह शोभते, जो अभी आया नहीं है उसके लिए भी पहले से विचार करके, अनागत ना आए हुए का भी विचार करके काम कर लेते हैं, वे शोभा पाते हैं। तो यहाँ पे हमारा उत्तर क्या बनेगा, अनागतम। जब श्लोक पढ़ोगे तो उस पता चल जाएगा, पाठ में देखिएगा।
आगे देखिए, सिंह गुहायाम यानी सिंह गुफा में भूत्वा अतिष्ठत, हो करके छुप जाता, होकर बैठ गया। कैसा होकर? दूरस्थ, दूर स्थित होकर बैठ गया। सिंह गुहायाम, गुफा में भूत्वा हो करके, भू यानी होना, त्वा यानी करके, हो करके, तिष्ठ यानी बैठा और अतिष्ठत बैठ गया था। सिंह गुफा में हो करके बैठ गया था। कैसा हो करके बैठ गया था? दूर स्थ, दूर स्थित होकर बैठ गया था। भयभीत, भयभीत होकर बैठ गया था, डर कर बैठ गया था, या निगूढ़, या निगूढ़ होकर छुप करके बैठ गया था। तो उत्तर क्या बनेगा हमारा? निगूढ़। ठीक है, निगूढ़ हमारा सही उत्तर। निगूढ़ भूत्वा अतिष्ठत, छुप करके बैठ गया था। अन्य अपि पशुः अभवन, अन्य भी पशु अभवन यानी हो गए। अन्य अपि, यहाँ जो अवग्रह जो चिन्ह दिख रहा है कहीं पर भी दिख जाए, इसका अर्थ क्या होता है? ये किसके स्थान पे आता है? अ के स्थान पे होता है। अब इसको जरा तोड़िए तो क्या बन रहा है? अन्य अपि यानी अन्य भी। अन्य भी पशु शब्द कहाँ से मिला है? उकारांत शब्द भानु जैसे रूप देखिए तो भानु शब्द क्या बनता है? भानु, भान, भानव और भानवह कहाँ बनता है? प्रथमा विभक्ति के बहुवचन में। कहाँ बनता है? बहुवचन में। तो पशु शब्द भी बन गया पशुवह। क्या बना? पशुवह, जिसका अर्थ हुआ बहुत सारे पशु, या बहुत सारे पशुओं ने, या बहुत सारे पशु। ठीक है, ये इसका अर्थ निकल रहा है। भाई प्रथमा विभक्ति या तो ने का अर्थ जोड़ देती है या फिर केवल नाम बताने के लिए भी प्रयोग की जाती है। ठीक है, अन्य अपि पशुवः, अन्य पशु भी अभवन हो गए। भव यानी होना और अ लगा है यानी हो गए। अब क्या हो गए थे? अन्य भी पशु क्या हो गए थे? विनिष्टा, नष्ट हो गए थे। पलायमानः, भाग गए थे, या भयभीत था, भयभीत हो गए थे। तो अन्य पशु भी सिंह की गर्जना से कैसे हो गए थे बताइए? भयभीत हो गए थे। तो ये हमारा सही उत्तर बन जाएगा। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न पढ़ते हैं। श्लोकांशस्य शुद्ध भावम चिनुत। श्लोक के अंश का ये जो श्लोक है, चार पंक्तियां थी, दो पंक्तियां दे दी, इसलिए श्लोक का अंश कह रहे हैं। श्लोकांशस्य, श्लोकांश के का की, भाई सिया लगा है तो काकी के का अर्थ हम जोड़ सकते हैं उसमें अपने हिसाब से। हम देखेंगे आगे वाला शब्द का को सही बता रहा है या की को बता रहा है या के को बता रहा है। श्लोक के अंश का शुद्ध भाव चुनिए। तो अब का का अर्थ ठीक आया। शुद्ध भाव चुनिए कि सही अर्थ क्या निकल रहा है। अब ये श्लोक क्या कह रहा है? अनागतम यह कुरुते सह शोभते।
अनागतम यानी ना आए हुए, यानी विपत्ति जब तक आई नहीं है उसी का यह कुर्ते जो पहले से ही उसका प्रबंध कर लेते हैं, सशोभते वे क्या होते हैं, वे शोभा पाते हैं, यानी वे हमेशा कैसे होते हैं, सुखी सुखी रहते हैं। सशोच्यते और वो शोक मनाते हैं, यो यानी यह यानी जो, ना करोत्य अनागतम, करोत्य अनागतम किससे मिलकर बना है, करोति अनागतम, और जो नहीं, जो विपत्ति नहीं आई है उसके लिए कुछ भी नहीं करते हैं पहले से, वो शोचते, वो विपत्ति आने पर शोक करते हैं। अर्थात वही कहते हैं ना कि पहले से पानी का इंतजाम नहीं किया, जब घर में आग लगी तब कुआं खोदने लगे। तो ये एक तरह का ये होता है कि हमें भाई हर चीज़ के लिए प्रबंध पहले से कर लेना चाहिए। ऐसा नहीं कि विपत्ति आई उसी समय पे भाई घर में आग लगी तो कुआं खोदने चले, तो क्या बुझा पाओगे आप? नहीं बुझा पाओगे। तो क्या लिखा हुआ है इसी ये ही अर्थ यहाँ पे इस श्लोक ने बताया है कि अनागतम ना आए हुई, पहले से ही विपत्ति पता है देखिए, क्योंकि जीवन है तो सुख दुख आता ही रहता है भाई, सुख भी मिलता है तो कभी दुख भी आता है। तो कहते हैं यह यानी जो अनागतम नहीं आए हुए का पहले से ही प्रबंध कर लेते हैं, ये भाव उसमें छुपा हुआ है। कुरुते सशोभते, वे ही शोभा पाते हैं, वे सुख पाते हैं। और सशोचते, वे क्या होते हैं, वे व्यक्ति शोक मनाते हैं। यो नह यानी यह, इसका मूल रूप क्या है, यह जो ओ की मात्रा है उत्व संधि से आई, विसर्ग की उत्व संधि हमने पढ़ाई है, जरा देख लीजिएगा, जिसमें कि विसर्ग हमारा ओ की मात्रा में परिवर्तित हो जाता है। तो इसका मूल रूप क्या है, यह, यानी जो नहीं करते हैं अनागतम, विपत्ति आई नहीं है उसके लिए पहले से ही जो काम नहीं करते हैं वो क्या करते हैं, वो फिर बाद में शोक मनाते हैं, क्योंकि विपत्ति जब आई तो आप क्या कर पाओगे, कुछ नहीं कर पाओगे आप। तो करोति अनागतम शब्द हमारा करोति अनागतम बना, कैसे बना है, यण संधि से बना है। यहाँ पे ये जो ई है असमान स्वर के आने पर किसमें, या में परिवर्तित हो गई, तो ये करो भाई ई या में परिवर्तित होती है, यण संधि का ई को यण ची सूत्र हमने पढ़ाया है, इक का यण हो जाता है। तो यहाँ पे त रह गया आधा, ई या में बदली तो या आधे में बदली, लेकिन ये स्वर इसमें आके मिल गया तो या हो गया पूरा और ये बन गया करोत्य नागतम। ठीक है, यानी करोति करते हैं अनागतम, जो पहले से ना आई हुई विपत्ति के लिए कुछ भी नहीं करते हैं, करोति नहीं करते हैं, सशोचते वे शोक मनाते हैं। अब इसका अर्थ क्या निकलेगा, पहले तो हमने हिंदी में आपको समझा दिया, अब संस्कृत में उसका अर्थ, अर्थ देख लेते हैं।
बुद्धिमान सदा, अब समझने की कोशिश कीजिएगा, बुद्धिमान सदा कार्यस्य भविष्यकालिक परिणाम एव चिंत्यते। बुद्धिमान हमेशा कार्य के भविष्यकालिक परिणाम को ही सोचते हैं। बुद्धिमान भविष्यकालिक परिणाम को ही सोचते हैं, क्या ये इसका अर्थ निकल रहा है? नहीं निकल रहा, यहाँ पे ऐसा कुछ है ही नहीं है। यहाँ क्या लिखा है? अनद्य अद्यतनस्य, यानी क्या लिखा हुआ है? अद्यतनस्य, अद्यतन आज के ही, अद्यतन का अर्थ, अर्थ क्या हुआ? आज के ही कार्य, कार्य का, अब कार्य का कह परिणाम भविष्यति, क्या परिणाम होगा, इति अविचार्य, ऐसा बिना विचार किए कार्यम कुर्यात्। अनद्यतम, आज के कार्य का क्या परिणाम होगा, ऐसा बिना सोच के ही कार्य को करते हैं, तो ये क्या इसका अर्थ निकल रहा है? नहीं निकल रहा है। अगला देखते हैं, यह नरस्य, यह नरः यानी जो नर, भविष्यकालिकम परिणामम, भविष्यकाल के परिणाम को सुविचार, अच्छे से विचार करके तदानुसार उसके अनुसार कार्य योजना रचयति, कार्य की योजना पहले से ही कर लेती हैं, सह कदापि संतापम न गच्छति, उनको कभी भी संताप नहीं होता है। तो हमारा उत्तर यही बन जाएगा। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न देख लेते हैं। पाठांशम पठत अधोदत्तान प्रश्नांचा उत्तर। पाठांश को पढ़ के नीचे दिए हुए प्रश्नों के उत्तर आप लिखिए। प्रश्न है हमारा, कस्मिंचित वने, किसी वन में खरन खरः नाम सिंह प्रतिवसति स्म। कस्मिंचित वने, किसी एक गांव में, खरन खर गांव में नहीं वन में, खरन खर नाम का सिंह रहता था। वसति स्म था थी, थी का ती भले ही है का अर्थ बता रही है, लेकिन उसके बाद में अगर इसम ये हमारा अव्यय लग जाए तो ये था थी थे का अर्थ बना देता है, उस धातु को भूतकाल में परिवर्तित कर देता है। कस्मिंचित न वने, किसी एक वन में खरन खर नाम का सिंह रहता था। सह कदाचित, वह कभी, इतस्ततः, कदाचित यानी कभी, किसी समय, इतस्ततः, अब इतस्ततः शब्द किससे किससे मिलकर बना है? इतः और ततः से। वह कभी, कदाचित यानी कभी की बात है कि इधर उधर परिभ्रमण, घूमता हुआ, कैसा घूमता हुआ? क्षुधार्त, भूख से, क्षुधार्त दू, क्षुधा का अर्थ क्या होता है? भूख, और आर्त शब्द का अर्थ होता है दुख। भूख से पीड़ित हुआ, घूमता हुआ, न किंचिदपि, नहीं, किंच यानी कुछ, किम च, किंच, किम च से बनता है किंच, और अपि, किंचित अपि यानी कुछ भी, किंचित यानी कुछ, और अपि का अर्थ क्या हुआ? भी। किंचित अपि कहते हैं स कदाचित, वह कभी इधर उधर घूमता हुआ, क्षुधा से पीड़ित हुआ, नहीं कुछ भी आहारम प्राप्तवान, उसने कुछ भी आहार को प्राप्त नहीं किया। ततः तब सूर्यास्त समय, सूर्यास्त के समय में एकाम महतीम गुफा दृष्ट्वा, एक बड़ी गुफा को देख करके, दृष्ट्वा देख करके, सह अचिंत्यत उसने सोचा, नूनम यानी निश्चय ही, एतस्याम गुफायाम इस गुफा में, रात्रि में, रात्रौ यानी रात्रि में, सप्तमी है तो मैं का अर्थ बोल रहे हैं हम, को अपि यानी कोई भी जीव आगच्छति, कोई जीव आ, आता है, निश्चित ही नूनम यानी निश्चय ही इस गुफा में रात्रि में कोई जीव आता है। अतः इसीलिए अत्रैव, अत्र एव शब्द से मिलकर बना है अत्रैव, अत्र यानी यहाँ, एव यानी ही, यहीं, यहाँ ही निगूढ़ हो यानी छुप करके, भूत्वा छुपा हुआ हो करके, तिष्ठामि बैठ जाता हूँ, इति ऐसा उसने सोचा। अब हमने पाठांश को पढ़ लिया, गद्यांश को पढ़ लिया, अब इससे जुड़े हुए प्रश्न उत्तर बनेंगे तो हम कैसे करेंगे। यहाँ शब्दों में हमने विभक्ति क्यों बताते गए, वो इसलिए जिससे कि आपको प्रश्नवाचक शब्द जब पढ़ो, जब प्रश्न पढ़ो तो उसमें प्रश्नवाचक शब्द से पूछना कि भाई कौन सी विभक्ति आप में लगी हुई है, वो कह देगा कि हम में ये वाली विभक्ति लगी है, तो वहीं आके सीधे गद्यांश में से उसी विभक्ति का शब्द उठा लेना और आपका उत्तर बन जाएगा। जैसे देखिए कैसे प्रश्न बनते हैं, लिखा है जैसे हम प्रश्न बनाना आपको बता रहे हैं, उससे उत्तर ढूंढना आप सीख जाओगे। कैसे आते हैं गद्यांश से प्रश्न उत्तर। गद्यांश में जैसे लिखा है वने खरन खरह नाम सिंह प्रतिवसति स्म। अब हमने कहा वने, उत्तर लिख दिया, प्रश्न बनाया कि वने, अब यहाँ लिख दिया हमने कह, ये प्रश्नवाचक शब्द थे, ये क्या उत्तरवाची शब्द है, किसी का नाम है, प्रथमा विभक्ति में है, उसके स्थान पे हमने प्रथमा विभक्ति का कह लगा दिया, क्योंकि खरन खर नाम का सिंह ये पुल्लिंग शब्द है, इसीलिए प्रश्नवाचक शब्द हम कह लगा देंगे। हम कहेंगे वने कह प्रतिवसति स्म, यानी वन में कौन रहता था। तो अब आपने जब प्रश्न पढ़ा कि वने कह प्रतिवसति स्म, ठीक है, कि वन में कौन रहता था, तो कह से पूछो लिंग विभक्ति वचन बचाओ बताओ अपना, तो कह कहेगा किम मैं, किम के पुल्लिंगवाची शब्द रूपों से मैं आया हूँ, जिसमें कि प्रथमा विभक्ति एक वचन का रूप है। तो इसके ये लिंग विभक्ति वचन पूछने से क्या पता चला, इससे पता चला कि जहाँ पे ये प्रतिवसति इसमें क्रिया हो रही है वहाँ पे पुल्लिंगवाची प्रथमा विभक्ति एक वचन का शब्द कौन सा है, इससे देख लो। तो यहाँ कहेंगे कस्मिंचित, बोले कस्मिन शब्द तो किम का ही सप्तमी का रूप है। बोले वने, बोले इसमें भी सप्तमी है, तो वही प्रथमा विभक्ति किसमें है, बोले खरन खर नाम सिंह, इनमें प्रथमा विभक्ति है। तो हमें क्या करना है, कह के स्थान पे ये लिख देना है, हमारा उत्तर बनेगा। आप लिख जाओ, लिख देंगे वने खरन खरह नाम सिंह प्रतिवसति स्म, और आपका उत्तर बन जाएगा। तो ऐसे प्रश्न पूछे जाते हैं तो हमें प्रश्न के प्रश्नवाचक शब्द को पकड़ना है और वही विभक्ति का यहाँ पे प्रश्न ढूंढ लेना है, उत्तर आपका बन जाएगा। जैसे पहला प्रश्न है, एक पदेन उत्तर, अब एक पद में देना है। लिखा है खरन खरह कह आसीत, खरन खर कौन था? तो कह बताइए प्रथमा विभक्ति एक वचन का रूप क्या है? वहां पे सिंह लिखा हुआ है तो सिंह हमारा उत्तर बन जाएगा। समझ गए? ऐसे उत्तर ढूंढना है। अब लिखा है सह कुत्र वसति स्म, वह कहाँ रहता था? तो कुत्र के स्थान पे सप्तमी विभक्ति युक्त आना चाहिए उत्तर। तो सप्तमी विभक्ति का क्या लिखा हुआ है? वसति इसमें कहाँ रहता था? तो सप्तमी विभक्ति का रूप लिखा है वने। कस्मिन में भी है, लेकिन कस्मिन तो किसी, कौन भाई, किम का शब्द रूप है, तो ये किसी का नाम तो नहीं हुआ। और वहां वो क्या कह रहा है कि नाम ही चाहिए, तो नाम तो भाई वन ही है जिसमें सप्तमी विभक्ति है। कस्मिन शब्द तो कहाँ से बना? बोले वन में सप्तमी थी तो उसका विशेषण बन रहा था कि किसी गांव में, किसी वन में, किसी नगर में, तो किसी शब्द तो एक तरह का विशेषण शब्द है। तो उत्तर जो लिखा जाएगा वो विशेषण थोड़ी ना लिखना है। कह रहे विशेषण लिखना होता तो कुत्र नहीं आता, यहाँ पे फिर विशेषण के लिए हमारा कीदृश शब्द का सप्तमी विभक्ति का रूप लगा देते। तो यहाँ तो कीदृश तो आना नहीं है, तो विशेषण नहीं लेना है, हमें क्या लेना है? सप्तमी विभक्ति युक्त शब्द लिखना है। तो वन हमारा स्थान बन जाएगा और वन ही हम उत्तर लिख देंगे। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न है, सह कीदृशः इतः ततः अभ्रमत, वह किस प्रकार का होता हुआ इधर उधर घूम रहा था। अब कीदृश शब्द आ गया विशेषण, कि वो कैसा हो रहा था। कीदृश शब्द में प्रथमा विभक्ति है, तो यहाँ से देखो उससे पूछो, सह यानी वह, कदाचित इतः ततः परिभ्रमण यहाँ वहां घूम रहा था, कैसा? क्षुधार्थ, भूख से पीड़ा हो, पीड़ित हो करके। तो यहाँ पे क्षुधार्थ शब्द किस, उसकी विशेषता बता रहे हैं, किसकी? उस सिंह की। तो यहाँ पे हमारा उत्तर क्या बन जाएगा? प्रथमा विभक्ति युक्त देखो हमारे क्षुधार्थ शब्द मिल रहा है, तो वही हमारा उत्तर बन जाएगा, क्षुधार्थ। आगे लिखा है सह कदा गुहायाम अपश्यत, उसने कब गुहा को देखा। अब कदा क्या है? कब, समय है, उत्तर सप्तमी विभक्ति में मिलेगा। उसने कब देखा, गुफा को कब देखा? तो कहेंगे सूर्यास्त समय गुफाम दृष्ट्वा सह अचिंत्यत, गुफा को देख करके। तो देखा कब उसने? सूर्यास्त के समय में। तो सूर्यास्त समय में सप्तमी विभक्ति लगी है, तो यही इसका सही उत्तर बनेगा। ठीक है भाई, क्योंकि एक पद में ढूंढने में ही बच्चे क्या करते हैं, देखिए जब हम वाक्य में बनाते हैं तब इतनी समस्या नहीं आती, तो वाक्य में तो भाई पूरा उठा दो सब हो गया, लेकिन एक पद में तो वही सही पद को ढूंढना और विभक्ति भी सही होनी चाहिए। तो उस विभक्ति को पहचानने के लिए प्रश्नवाचक शब्द में जानना बहुत ज़रूरी है।
आगे लिखा है पूर्ण वाक्य उत्तरत, पूर्ण वाक्य में उत्तर दीजिए। अब देखिए लिखा है गुहाम दृष्ट्वा सिंह किम अचिंत्यत, गुहा को देख करके सिंह क्या सोचता है, सिंह ने क्या सोचा? तो सिंह ने क्या सोचा था कि नूनम एतस्याम गुहायाम रात्रौ को अपि जीवः आगच्छति, यानी अब उसने सोचा था तो सोचने की यहाँ बात लिखी है। अब हमें क्या लिखना है, वाक्य में लिखना है तो कोई दिक्कत नहीं है। गुहाम दृष्ट्वा सह अचिंत्यत, अब क्या सोचा तो ये यहाँ से लिख दो, आपका उत्तर बन गया। ठीक है, देखिए प्रश्न समझ गए, प्रश्न का अर्थ समझ गए तो फिर आपको उत्तर ढूंढने में आसानी हो जाएगी। एतत् विचिन्त्य, ऐसा सोच करके सह किम अकरोत, ऐसा सोच करके उसने क्या किया, तो आप कहोगे ऐसा सोच करके अत्रैव निगूढ़ः भूत्वा तिष्ठति, यहीं छुपकर बैठ जाता हूँ। तो उसने क्या किया फिर, तो आप उसको उत्तर लिखेंगे सह, यानी ऐसा सोच करके। अब आप उसको उत्तर स्वयं से भी देखो कैसे लिखोगे, आप लिख सकते हैं एतत् विचिन्त्य, ऐसा सोच करके, सह वह, तत्रैव गुहायाम, या आप तत्रैव ना लिखो, यहाँ से लिख दो गुहायाम, यानी गुफा में, निगूढ़ भूत्वा अधिष्ठान, वह कैसा निगूढ़ होकर छुप करके बैठ जाता है। तो हमारा ये उत्तर बन जाएगा। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न देख लेते हैं, भाषिक कार्य, जिसमें पहला है, पहले हमें एक वाक्य दिया हुआ है, इसको पढ़ करके भाषा का मतलब क्या होता है, भाषिक कार्य क्या होता है, भाषा से जुड़े हुए कार्य, यानी अब भाषा किससे मिलकर बनती है, भाई संज्ञाओं से मिलती है, किसी का नाम होगा, किसी का नाम कहेंगे, उसके स्थान पे कोई शब्द का प्रयोग करेंगे, फिर क्रिया का प्रयोग करते हैं, विशेषण का प्रयोग करते हैं। तो जो कहते हैं ना पार्ट ऑफ स्पीच, यानी भाषा, भाषा के कौन से भाग होते हैं, तो संज्ञा, सर्वनाम, क्रिया, विशेषण, ये सभी चीज़ें मिलकर ही तो भाषा बनती है। भाषा जो हम बोल रहे हैं वही कुछ ना कुछ शब्द ही तो बोल रहे हैं। वो शब्द क्या हो सकते हैं, कोई संज्ञा भी हो सकता है, कोई सर्वनाम भी हो सकता है, उसमें कोई काम करने वाला भी होगा, कोई सुनने वाला होगा। अब यहाँ पे देखिए जब अपन बात कर रहे हैं तो यहाँ पे हम कौन हो रहे हैं, कर्ता बन रहे हैं, आप श्रोता बन रहे हो, है ना, सुनने का काम कर रहे हो। तो देखने, बोलना क्रिया हो रही है, सुनना देखना क्रिया हो रही है, तो क्रियाएं भी होती हैं, काम करने वाला भी होता है, सर्वनाम भी होते हैं, तो सारी चीज़ों से मिलकर ही भाषा बनती। तो भाषिक कार्य का मतलब ये होता है कि कोई वाक्य दे दिया तो उसमें कौन-कौन सी चीज़ें क्या बनी हुई हैं उनको हमें ढूंढना है। तो जैसे कि लिखा है एतस्या, एतस्याम यानी इस गुहायाम, इस गुहा में। अब दोनों में ही सप्तमी विभक्ति, इसलिए हमने मैं का अर्थ बताया। एतस्याम गुहायाम यानी इस गुफा में को अपि जीवा यानी कोई जीव आगच्छति आता है, इति वाक्य, इस वाक्य में। अब हमने इतना वाक्य पढ़ लिया कि इस गुफा में कोई जीव आता है, तो यहाँ पे जीव आने का काम कर रहा है, तो जीव कौन हो रहा है यहाँ पे, कर्ता हो रहा है। आगच्छति आता है, कोई को अपि शब्द क्या बन रहा है? बोले अपि शब्द यहाँ पे कोई भी, यानी कोई ना कोई तो, तो ये एक अव्यय बन रहा है। और एतस्यायाम गुफायाम यानी इस गुफा में, अब गुफा शब्द आधार बन रही है और उसकी विशेषता बताने वाला शब्द एतत् एतस्याम बन गया स्त्रीलिंग में, क्योंकि गुहा शब्द स्त्रीलिंग था। ठीक है, दोनों में ही सप्तमी विभक्ति, अर्थात गुफा की भी विशेषता बता दी गई कि इस गुफा में, किस गुफा में गए, इस गुफा में, तो जो इस शब्द एतत् से बना वो भी विशेषणवाची भी हो गया इसमें। ठीक है ना। तो इस तरह से हमने चारों पांचों शब्दों को देख लिया कि एक वाक्य हमारा पांच शब्दों से मिलकर बना और सभी अलग-अलग बन रहे हैं। कोई प्रथमा विभक्ति में है अर्थात कर्ता बन रहा है जो आने का काम कर रहा है, यहाँ पे अव्यय शब्द भी है, यहाँ पे गुहा शब्द की विशेषता बताने वाला विशेषण भी है कि इस गुफा में कोई जीव आता है। ठीक है, अब प्रश्न क्या कह रहा है आपसे कि आगच्छति क्रियापदस्य कः कर्ता। आगच्छति जो क्रिया हो रही है इस क्रियापद का कह कर्ता, कर्ता कौन है बताइए। इस आगच्छति जो क्रिया हुई है उसका कर्ता कौन है? तो कहेंगे कर्तरी प्रथमा। याद रखिए कर्ता जब भी ढूंढना हो तो प्रथमा विभक्ति का आप उस वाक्य में शब्द देखना कि यहाँ पे आगच्छति जो क्रिया हो रही है उसको करने वाला बताइए प्रथमा विभक्ति युक्त शब्द कौन सा बन रहा है, तो कहेंगे जीवः शब्द में हमारे सामने क्या बन रही है, इसमें प्रथमा विभक्ति लगी हुई है, तो ये हमारा उत्तर बन जाएगा। समझ रहे हैं, इस तरह से कर्ता ढूंढ लें। अब यहाँ पे लिखा हुआ हो सकता है कि अस्मिन वाक्य, इस वाक्य में क्रियापदस्य किम, क्रियापद कौन सा है, क्रियापद किम, क्रियापदम किम, तो आप कहेंगे यहाँ पे जिसमें क्रिया कैसे ढूंढते हैं, तो भाई जो काम करने का बात बा, बोध कराए हमें, किसी काम के होने का बोध कराए, उस शब्द को धातु शब्द, धातु कहते हैं, क्रिया कहते हैं। और उसमें जब कौन से प्रत्यय लगे होते हैं, तीतः अंति सीतः थ तिगंत प्रत्यय लगे होते हैं, अर्थात लकारों में लगने वाले जो प्रत्यय होते हैं तीतः अंति सीतः थ आमी आव आमह लट लकार में लगते हैं, त ताम न अह तम ता अम आव आम लंग लकार में लगते हैं, फिर श्यति श्यतः श्यंती हमारे भविष्य काल में लगते हैं, तू ताम अंतु लोट लकार में लगते हैं, एत एताम एयुः विधिलिंग लकार में लगते हैं। तो ये जो प्रत्यय लगते हैं वो हमें बता देते हैं कि अगर ऐसा कुछ दिख रहा है किसी धातु में तो वो क्रिया है, मूल क्रिया है, तो क्रियापद इस प्रकार से छांटा जा सकता है। ठीक है, हम आपको तरीका बता रहे हैं। टेस्ट पेपर सॉल्व कराने का मतलब केवल इतना नहीं है कि प्रश्न का हम उत्तर बता दें और आगे बढ़ जाएं। आपको किस तरह के प्रश्न आ जाएं और आप उन हर एक तरह के प्रश्न को हल कर पाओ, ये हम तरीका सिखा रहे हैं आपको। आगे लिखिए, एत आगे लिखा हुआ है प्रश्न, एतस्याम गुहायाम अत्र किम विशेषण पदम। एतस्याम गुहायाम, इस गुफा में विशेषण पद कौन सा है? ये दो जो पद हैं, विशेषण और विशेष्य, क्योंकि भाई जो विशेषता है, जैसे हमने कहा अश्व, अश्व यानी हो गया घोड़ा, अश्व को हमने नाम बता रहे हैं तो प्रथमा विभक्ति का प्रयोग करके हमने कह दिया अश्वः यानी घोड़ा। अब हमने कहा सफेद घोड़ा, तो श्वेत जो शब्द, भाई श्वेत को क्या कहेंगे, सफेद को क्या कहेंगे, श्वेत। तो अश्वः शब्द में अगर प्रथमा विभक्ति है तो श्वेत में भी प्रथमा लगा के हम कह देंगे श्वेतः अश्वः। समझ गए। तो इस प्रकार से जो विशेषण और विशेष्य होते हैं, भाई किसकी विशेषता बताई गई, घोड़े की बताई गई, तो घोड़ा क्या हो गया, विशेष्य। जो संज्ञा शब्द होता है यानी किसी का जो नाम होता है, संज्ञा, अर्थात संज्ञा को क्या कहा जाता है, नाम, यानी किसी का भी जो नाम होता है उसको संज्ञा कहते हैं। और जब उसकी कोई विशेषता बताई जाने लगती है तो उसी संज्ञा को हम विशेष्य भी कह देते हैं कि इसकी विशेषता बताई जा रही है, इस शब्द की बताई जा रही है, तो और विशेष क्वालिटी बताने वाला, विशेषता बताने वाला शब्द विशेषण कहलाता है। क्या कहलाता है, विशेषण कहलाता है। ठीक है, तो हमारा प्रश्न अगर आपसे पूछा जाए कि श्वेतः अश्व अनयो पदयो, यानी इन दोनों पदों में बताइए कि विशेषणम पदम किम, विशेषण पद कौन सा है, तो आप कहेंगे श्वेतः। और इसी प्रश्न, इसी को दूसरी तरह से प्रश्न पूछ लिया जाए कि श्वेतः अश्व, अश्वः अनयो पदयो विशेष्य पदम किम, तो आप कहेंगे अश्वः। ठीक है, तो इस तरह से यहाँ पे विशेषण विशेष्य से जुड़े हुए भी प्रश्न आपसे पूछ लिए जाते हैं। तो आप कहेंगे एतस्याम गुहायाम, यानी इस गुफा में, अत्र, यहाँ पे बताइए कि किम विशेषण पदम, यहाँ पे विशेषण पद कौन सा है, तो आप कहेंगे एतस्याम, क्योंकि गुहा शब्द क्या है, गुफा, ये संज्ञा है। तो एतत् तत्, अब आप कैसे पहचानेंगे कि ये हमारा विशेषण है और ये विशेषण है, संज्ञा कैसे पहचानी जाए और स, और विशेषण कैसे पहचाने जाए, तो विशेषण पता है कौन बनते हैं, सर्वनाम शब्द। सर्वनाम शब्द कौन से होते हैं, जैसे तत्, ए तत्, इनके जो शब्द रूप होते हैं ना, तत्, ए तत्, इदम, इनके जो शब्द रूप होते हैं ना वो बनते हैं विशेषण। और क्या विशेषता वाली चीजें, जैसे कोमल हो गया, मृदु हो गया, कटु हो गया, है ना, कि कोई वर्ण का नाम हो गया, यानी वर्ण यानी रंग, रंग का नाम हो गया, आपका पीत वर्ण लिख दिया, श्वेत लिख दिया, रक्त लिख दिया, है ना, कृष्ण लिख दिया, काला। तो भाई ये जो रंगों के नाम हो जाते हैं। कभी संख्याएं, संख्याएं भी विशेषण बनती हैं। कहते हैं एकस्य वनस्य, तो एक वन का, एक वन, एकस्मिन वने, एक वन में, तो को कितने वन में कहेंगे, एक वन में, तो संख्या भी विशेषण बनती है। तो इस तरह से आप पहचान सकते हो कि विशेषण पूछा जा रहा है। तो अगर किसी पद के सामने संख्या लिखी हुई है और समान विभक्ति है, दोनों में समान, ये हमेशा बिल्कुल सही, बिल्कुल ये रहेगा कि विभक्ति तो दोनों में समान ही रहेगी। जैसे यहाँ लिख दिया हमने एकस्मिन एकस्मिन वने, अब वन शब्द में सप्तमी है तो उसकी संख्या जो एक विशेषता बता रही है उसमें भी वही विभक्ति लगी होगी। तो ध्यान करना कि आप की किसी संज्ञा, किसी नाम में जो विभक्ति है उसी विभक्ति वाला उसके सामने जो शब्द लिखा हुआ है, संख्या लिखी हुई है, या फिर कभी एकस्मिन लिखा हुआ हो, कभी तस्मिन लिखा हुआ हो, तो ये जो शब्द बनते हैं वो ही विशेषणवाची शब्द होते हैं। एतस्मिन बना हुआ हो, ठीक है, गहने वने, गहन वन में, गहन शब्द यानी घने वन में, तो ये भी हमारा विशेषण बन सकता है। तो विशेषता वाले शब्द सर्वनाम भी हो सकते हैं, संख्यावाची शब्द भी हमें मिल जाते हैं, और रंग मिल जाए, कोई अलग क्वालिटी मिल जाए तो वो तो बात अलग ही है, ठीक है ना। तो इस तरह से हम विशेषण विशेष्य को छांट सकते हैं। आगे लिखा है वाक्य किम अव्यय पदम प्रयुक्तम, वाक्य में कौन सा अव्यय पद आया, तो यहाँ पे हमें जाना पड़ेगा। देखेंगे लिखा है एतस्याम गुहायाम को अपि जीवः आगच्छति, तो भाई हमने ये बता दिए एतस्याम गुहायाम। अब आप कहोगे ये तो नहीं है कहीं अव्यय पद, तो जिनमें विभक्ति लगी होती है यानी प्रथमा से सप्तमी विभक्ति तक के अगर रूप बने हुए हैं तो वो तो अव्यय नहीं होने वाले, अव्यय का रूप कभी बदलता ही नहीं है। तो आप कहोगे जीवः शब्द में भी हमारा क्या बना हुआ है, ये भी हमारी विभक्ति युक्त बना हुआ है शब्द प्रथमा विभक्ति में। आगच्छति क्रिया भी अपने कितने रूप बदलती है उसकी आप गिनती देखो, अब हम बताएं कि क्रिया के कितने रूप बनते हैं। एक लकार में नौ प्रकार के रूप बनते हैं, एक लकार की बात कर रहे हैं, एक लकार में नौ रूप बनते हैं एक ही क्रिया के, ठीक है। और लकार कितने होते हैं, दस, यानी एक लकार में एक क्रिया के जो रूप बने हैं वो बने हैं नौ, नौ रूप बने। और लकार होते हैं दस, तो नौ कितने हो गए, नब्बे हो गए। और ये बात हम कर रहे हैं किसकी, ये हम बात कर रहे हैं परस्मय पद की। किसकी, परस्मय पद की। और जब इनके हम किसकी बात करें, आत्मनेपद की, तो नब्बे ही उसमें रूप बनते हैं, अर्थात एक क्रिया के एक सौ अस्सी रूप बनते हैं, समझ गए। तो <laughs> इसलिए भाई इसके तो इतने रूप बदल रहे हैं तो ये तो अव्यय नहीं हो सकता है, नहीं हो सकता है ना। तो ये भी अव्यय नहीं है, ये भी नहीं है, ये भी नहीं है, ये भी नहीं है। अब यहाँ लिखा है ये को अपि, को अपि भी वही किससे मिलकर बना है, कह और अपि शब्द से मिलकर बना है। अब ये कह शब्द है, ये भी अपना रूप बदलता है क्योंकि ये तो किम का शब्द रूप है, तो ये को अपि हो गया क्या अव्यय नहीं, मतलब सिर्फ अपि ऐसा है, अपि का अर्थ होता है भी, भी जो कहीं नहीं बदलता है। अपि दुनिया में कहीं भी लिख दोगे उसकी कोई, उसमें ना तो कोई विभक्ति लगती है ना उसका रूप परिवर्तित होता है। अर्थात ऐसे शब्द जिनका कभी रूप कोई परिवर्तन होता नहीं है वो हमारे अव्यय कहलाते हैं। मतलब ऐसा दस का नोट के जो जिम में रखा हमने पूरे शहर को घूम के आ गए और उसको हमने निकाला ही नहीं, खर्च ही नहीं किया, तो क्या हुआ, वो दस का दस ही बना रहा। तो अव्यय वही है जो खर्च नहीं कर पाए पैसे, जो वही जैसे कि तैसे बने आ जाए वो अव्यय है। परिवर्तन ही नहीं हुआ उनमें कुछ भी। भाई परिवर्तन ऐसे होता कि दस में से हम दो रुपए का कुछ ले लेते तो आठ रुपए उसका परिवर्तन हो जाता, आठ बच जाते उसमें से, दस का नोट बचता क्या? नहीं बचता ना, कुछ ना कुछ परिवर्तन होता। तो ये अव्यय का अर्थ होता है अव्यय, जो खर्च ना हो, जो परिवर्तित ना हो। रात्रौ अत्र किम विभक्ति वचनम, रात्रौ में बताइए विभक्ति वचन कौन सा है, तो इसके लिए रात्रि के शब्द रूप याद करने पड़ेंगे। भाई इकारांत शब्द के याद करोगे तो पता चल जाएगा, जैसे हरि बनता है हरऊ तो रात्रि बन गया, रात्रौ सप्तमी विभक्ति एक वचन में। तो इस तरह से ये हमारे रूप बन जाते हैं। अब अगला प्रश्न है यथा निर्देशम रिक्त स्थानानि पूर्यते। यथा निर्देश, जैसा निर्देश दिया जाए वैसे रिक्त स्थानों की आप पूर्ति कीजिए। अब क्या लिखा हुआ है, एतस्याम। अब याम शब्द ध्यान रखिएगा, याम जो शब्द आता है हमारे स्त्रीलिंगवाची शब्दों में आता है। कहाँ पे, सप्तमी के एक वचन में, जैसे लता याम, बालिका याम, ऐसे ही एतत् शब्द सप्तमी विभक्ति एक वचन में बनता है एतस्याम। तो अब हमें क्या करना है, इसके द्विवचन और बहुवचन को बनाना है। तो द्विवचन में क्या बनेगा, एतयो, यो यो षष्ठी सप्तमी द्विवचन, ऐसे हमने याद करवाने की कोशिश करी है आपको। तो एतत् शब्द क्या बन जाएगा, एतयोः, और नाम सु, सु अर्थ अंत में आता है किसमें, सप्तमी के बहुवचन में, तो ये हो जाएगा एतासु, एतस्याम एतयोः एतासु, ठीक है ना। चलिए आगे देखिए गुहायाम, तो उसका भी द्विवचन और बहुवचन क्या बनेगा, गुहयो, जैसे लतयो, बढ़िया की मात्रा का लोप हो जाता है, गुहयो और गुहासु, ठीक है। दृष्टवा शब्द को अलग अलग करके बताना है कि धातु और प्रत्यय कौन से हैं, तो दृश्य धातु है मूल और उसमें इक्त्वा प्रत्यय लगा हुआ है। जैसे अभी हमने बताया था कि आपको त्वा, इक्त्वा, इक्त्वा का त्वा, त्वा, ध्वा, ये देखे ना, समझ जाना कि इसमें इक्त्वा प्रत्यय लगा हुआ है। अच्छा, अब हमें संधि का विच्छेद करना है। संधि विच्छेद क्या कह रहे हैं, देखो लिखा है संधि ही संधि या या, अब वा का अर्थ हम पहले या बोलेंगे, क्योंकि भाई जो जोड़ने वाले शब्द है ना संस्कृत में, दो पदों के बीच में अगर जोड़ने वाला या या और लिखा हुआ है, इसको पीछे उठा के लिख देते हैं। राम राम कृष्ण च, यानी अर्थ निकला राम और कृष्ण, और हम बीच में हिंदी में लगाते हैं लेकिन च संस्कृत का पीछे लगा दिया जाता है। अब वा, वा का अर्थ क्या होता है, या। यहाँ पे भी संस्कृत का ये जो या शब्द है उसको हम पीछे लगाएंगे। संधि या विच्छेद कीजिए, क्रियताम। तो क्षुधा क्या लिखा हुआ है, क्षुधार्तः। तो क्षुधार्तः शब्द किससे मिलकर बना है, क्षुधा और आर्त शब्द से। अगर हम इसको अलग अलग तोड़े, देख भैया हमें पता सही तो होना चाहिए कि किन शब्दों से मिलकर बना है। बड़े आ की मात्रा दिख रही थी, अर्थात समझ लीजिए कि इसमें हमारी अकह सवर्ण दीर्घ का नियम लगा हुआ है। अर्थात बड़ा आ किससे मिलकर बनता है कि अ के बाद यदि आ मिल जाए, भाई ये वाली अ से अंत हो रहा हो पहला शब्द और दूसरा आ से प्रारंभ हो रहा हो, तो छोटा छोटा मिल जाए, बड़ा बड़ा मिल जाए, छोटा अ मिल जाए, बड़ा आ मिल जाए या बड़ा और छोटा मिल जाए तो फर्क नहीं पड़ता है। अकह सवर्णे दीर्घः, यानी अ के बाद में अ होना चाहिए, सवर्ण के होने पे वो दीर्घ बनेगा ही। ये और अक के अंदर, अक एक प्रत्याहार होता है, उसके अंदर आने वाले केवल पांच स्वर होते हैं, अ, ई, उ, री और री। ठीक है, री का दीर्घ नहीं होता है, बाकी इन सब के दीर्घ हो जाते हैं सवर्ण के आने पर, यानी चाहे छोटे छोटे हो चाहे बड़े बड़े हो, बड़े छोटे हो छोटे बड़े हो, कोई फर्क नहीं पड़ता है, बनने सबके दीर्घ ही हैं। इसको बड़ा आ बनना है, इसको बड़ी ई बनना है, इसको बड़ा उ और इसको दीर्घ री, सबको दीर्घ स्वर बन जाने हैं। तो ये अका सवर्णे दीर्घ का सूत्र हुआ। तो यहाँ पे हमने क्षुधार्त शब्द का धा को तोड़ा तो ध में से हमें आ मिला। अब इस आ को हमने तोड़ के देखा तो आ दो छोटे आ में अगर में बनाते तो एक छोटा आ इसको देना पड़ता तो ये अर्थः बन जाता, तो कोई अर्थ, अर्थ ही निकल नहीं रहा था। और यहाँ पे भी हमने धा को अगर आ देते तो धा छोटा बनता और ये शुद्ध शब्द हो जाता, तो ये इसका भी कोई अर्थ नहीं निकलता। तो अब हमने इनको बड़ा बड़ा देने की शुरू किया तो इसको बड़ा दे दिया तो क्षुधा का अर्थ हो गया भूख और आर्त का अर्थ हो गया दुख। तो अब हमें स्पष्ट हो गया कि भाई इन दोनों शब्दों से ही ये क्षुधार्त शब्द मिलकर बना है हमारा। ऐसे ही अत्रैव, अब ऐ की मात्रा कहाँ आती है? वृद्धि संधि में आती है। वृद्धि संधि क्या कहती है कि अ का मेल, छोटे या बड़े का मेल किससे, ए या ऐ से होने पर एक मात्रा की वृद्धि हो जाती है, यानी ऐ की मात्रा बन जाती है इन दोनों के मेल होने से। तो अब हम क्या कर सकते हैं कि अत्रैव हमारे पास जो शब्द है, मिला हुआ शब्द है तो विच्छेद करना है, अलग अलग होते तो जोड़ देते हैं। तो त्रयी को तोड़ लेते हैं अपन, त्रयी को तोड़ लेते हैं। तो त्रयी किससे टूट कर मिलेगा? देखिए अत्रैव हमारे पास शब्द है, हमने त्रयी को पकड़ लिया, त्रयी को यहाँ लिखा तो कि, किससे मिलकर बना है? त्र और ऐ से मिलकर बना है, ठीक है ना। अब इसको ऐ को हम देख लेते हैं कि ये छोटे भाई दीर्घ और दीर्घ और ह्रस्व का कोई लेना देना नहीं होता है, छोटा भी हो सकता है बड़ा भी हो सकता है, यहाँ पे ए भी हो सकता है, यहाँ पे आई भी हो सकता है, ठीक है। अब हम सोचते हैं कि यहाँ पे हमारे पास क्या लिखा है, त्र, त्र से ही तो ये टूटा था, तो हम इसको पहले छोटा आ दे के देख लेते, तो अत्र हमारा अव्यय बन गया, तो हमने कहा ठीक है ये छोटे आ से ही टूटना था इसको यहाँ पे। अब यहाँ देख लेते हैं ए आएगा या, क्योंकि ये वाह बचा हुआ है ना, अंत वाला शब्द कौन सा है, ये यहाँ पे वाह है और यहाँ पे अ है, तो अ के संग में तो ये त्रा पूरा मिलकर आ गया, यहाँ से तो त्रा बन गया। अब वाह अकेला रह गया तो पहले ए दे के देख लेते हैं, तो एव से सही बन रहा है या ऐव से, ऐव कुछ नहीं होता है, एव होता है। तो यहाँ पे हमें दो अव्यय मिले, अत्र और एव। इस प्रकार से हमारी संधि टूटी। संधि हम आपको करवा चुके हैं, पढ़ा दिया है।
ठीक है ना। तो ये हमारी क्या संधि विच्छेद हो गया। अगला प्रश्न है, मंजूषातः समानार्थकम पदम आदाय रिक्त स्थानानि पूरयत। मंजूषा से समानार्थक पदों को आदाय, द यानी देना, आ यानी लेना, और य ल्यप लकार का अर्थ हो गया करके, ले करके। रिक्त स्थानानि पूरयत, रिक्त स्थानों को पूर्ण कीजिए। देखिए जो अलग शब्द होते हैं उनको हम इसीलिए बता देते हैं कि जिससे कि आपको उनके अर्थ पता चलने लगे। बाकी तो समझ में आ ही रहा है कि समान अर्थक यानी समान अर्थ वाले पदम, पदों को आदाय। अब आदाय शब्द अलग हो गया इसलिए हमने उसको बता दिया। मंजूषा क्या होती है? बॉक्स या पेटी को मंजूषा कह देते हैं। अब ये जो तह है वो सी का अर्थ जोड़ देता है उसमें पंचमी विभक्ति के विकल्प से, ठीक है। तो यानी कभी हम पंचमी लिखा लगा दें, मंजूषात लिख दें या फिर मंजूषातः लिख दें, पंचमी विभक्ति का ही दोनों अर्थ बताते हैं, यानी से का अर्थ बताते हैं, क्योंकि समानार्थक पद ले रहे हैं ना, वहां से अलग कर रहे हैं, इसीलिए मंजूषातः यानी मंजूषा से समानार्थक पदों को लेकर के रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। अब महतीम लिखा हुआ है, महत का अर्थ होता है महान, महत शब्द का अर्थ क्या होता है? महान। अब महान का समानार्थक यहाँ पे क्या दिख रहा है? कंपनम, कांपना, आकारयति बुलाना, शब्दम आवाज, यहाँ पे क्या लिखा है? विशालम विशाल, एवं इस प्रकार, बुभुक्षित यानी भूखा या गमिष्यामि जाऊंगा, जा रहा हूँ, हूँ की जाऊंगा की बात हो गई, क्योंकि ये मैं जाऊंगा क्यों आमी लगा हुआ है, मैं के साथ में आएगा निश्चित ही ये, और जाने की भविष्य की बात हो रही है, इसलिए गागी के जोड़, जोड़ दिया हमने, ठीक है ना। तो महतीम यानी महान विशाल, तो अब इसका हमारा क्या बन रहा है? समानार्थक विशाल लग रहा है, बाकी तो कुछ है नहीं, तो विशालम शब्द हमारा सही हो जाएगा। यास्यामि, या का अर्थ क्या होता है? या धातु और गम धातु, ये दोनों ही जाने का अर्थ बताती हैं। या धातु का अर्थ भी क्या होता है? जाना, और गम धातु का अर्थ भी होता है जाना, अर्थात दोनों का मतलब एक ही है। तो यहाँ पे क्या मिल रहा है? समानार्थक, या का समानार्थक गम मिल रहा है। यास्यामि जाऊंगा तो गमिष्यामि जाऊंगा, दोनों समान हो गए, दोनों में कैसी भविष्यकाल की ही धातु लगी है, भविष्यकाल की भी उत्तम पुरुष वाली आमी, एक वचन वाली, दोनों में आमी दिख रहा है, ठीक है ना। अब क्षुधार्थ यानी भूख, तो बुभुक्षित, भूख की बात आ गई। रवम, रव किसको कहा जाता है? आवाज को, तो शब्दम, शब्द आवाज, ठीक है, हो गया। वे पथु, वे पथु का अर्थ क्या होता है? कांपना, तो वो कहेंगे कंपनम, हमारा समानार्थक मिल गया। आवाह यासी यानी बुलाता है, तो आकार यसी यानी बुलाएगा। इत्थम यानी इस प्रकार, तो एवं का अर्थ भी होता है इस प्रकार। तो ये हो गए आपके समानार्थक शब्द। चलिए अब अगला प्रश्न है हमारा, शुद्धस्य कथनस्य समक्षम, शुद्ध कथन के विशेषण विशेष्य देखिए, बोले कैसे कथन के, बोले शुद्ध कथन के, तो शुद्ध कथन के हमने दोनों में का नहीं बोला, शुद्ध के कथन के नहीं बोला। विशेषण में हम उसकी विभक्ति का चिन्ह नहीं लगाते हैं, विशेष में विभक्ति का चिन्ह लगाते हैं। स्या काकी के का अर्थ जोड़ रहा है, लेकिन शुद्ध में हमने काकी के नहीं जोड़ा, शुद्ध के कथन के समक्ष नहीं बोला, हमने कहा शुद्ध कथन के, ठीक है, विशेषण में हम कभी भी विभक्ति का चिन्ह नहीं जोड़ते हैं, हम उसके विशेष्य में जोड़ते हैं, यानी सही कथन के समक्ष में आम यानी हाँ, और अशुद्धस्य समक्षम, अशुद्ध के समक्ष में आप न लिखिए। दधिपुच्छ सिंह पद पद्धतिम पश्यति, दधिपुच्छ ने सिंह पद के, सिंह के पैर की चिन्हों को देखा, दे, देखता है, कहेंगे हाँ, तो आम हो जाएगा। सह तर्कयति, वह तर्क करता है, यत की सिंह गुहाया, गुहा के बहिर्गतः बाहर गया है। वह तर्कयति, वह अपने मन में ऐसा तर्क करता है, ऐसा सोचता है कि सिंह गुफा के बाहर गया है, ऐसा सोचता है, कहेंगे ना। सह सिंह सिंह से आह्वानं करोति, वह सिंह का आवाहन करता है, सिंह का आह्वान करता है नहीं, वह गुफा का आह्वान करता है। सह गुहायां प्रविशति, वह गुफा में प्रवेश करता है, कहेंगे नहीं, नहीं करता, वो तो बाहर खड़ा रहता है, बाहर दूर खड़ा होकर आवाज करेगा। सिंह उच्चैः गर्जति, बिल्कुल जोर से गर्जना करता है। तस्य उच्च गर्जनम ध्वनिना पशवः प्रसन्ना, उसकी उच्च गर्जन ध्वनि से पशु प्रसन्न हो गए थे, नहीं, भयभीत हो गए थे, भाग गए थे। शृगालेन बिलस्य वाणी पूर्वमेव पूर्वमपि श्रुता आसीत्, शृगाल के द्वारा बिल की वाणी को पूर्वमपि पहले भी श्रुता आसीत्, पहले भी सुनी गई थी, नहीं सुनी गई थी। यह अनागतम, जो बिना आए हुए करोति सह शोभते, जो बिना विपत्ति आए हुए पहले ही काम कर लेते हैं, स्व शोभते, वे सुख पाते हैं, कहेंगे हाँ बिल्कुल सही बात है। तो इस तरह से ये हमारे आम और ना होते हैं। अच्छा, कब अब कुछ ये पाठ से जुड़े हुए आपके पूर्ण वाक्य के उत्तर हैं, तो जरा देखिए इनके हमारे कैसे प्रश्नों के उत्तर बनेंगे। पूर्ण वाक्य में देना है। दधिपुच्छः कथम तर्कयति यत् सिंहः गुहा गुहायां स्थितः अस्ति अस्ति। दधिपुच्छ कथम कैसे तर्कयति, ऐसा तर्क लगा लेता है, यत का अर्थ होता है कि, क्या होता है तर्क, हम जो आइडिया है ना, ऐसा सोचता है। दधिपुच्छ कथम, दधिपुच्छ कैसे तर्कयति, कैसे ऐसा आइडिया लगा लेता है, कैसे ऐसे तर्क लगा लेता है कि सिंह गुहा में ही स्थित है, ऐसा उसने कैसे सोचा पद चिन्हों को देखकर। तो हमारा उत्तर क्या बनेगा, सिंह पद्धति, सिंह पद पद्धति, सिंह के पैरों के निशान को गुहायाम प्रविष्टा अस्ति, गुहा में प्रवेश कर रहे थे, परम बही ना आगता, लेकिन बाहर नहीं आए थे। एतत् दृष्ट्वा, ऐसा सोच करके सह तर्कयति, उसने सोच लिया, यत कि सिंह गुहायाम एव अस्ति, सिंह गुहा में ही है, ऐसा उसने तब ऐसा तर्क उसने अनुमान लगा लिया। दधिपुच्छस्य शब्दं श्रुत्वा सिंह किम अचिंत्यत, दधिपुच्छ के शब्दों को सुनकर किम क्या सिंह क्या सोचता है? तो दधि पुच्छस्य शब्दम श्रुत्वा सिंह सिंह अचिंत्यत। सिंह ने सोचा, अब किम को हटा के हम अचिंत्यत तक लिख देंगे, फिर इसके बाद हम अब जो सिंह ने सोचा था उस वाक्य को लिख देंगे कि नूनम एषा गुहा स्वामिनः सदा आह्वानं करोति। निश्चय ही यह नूनम एषा, नूनम शब्द में माँ कैसा है, हलंत में है, और एषा गुहा की अलग, भाई इनको अलग भी हम लिख सकते हैं इस प्रकार से। नूनम यानी निश्चय ही, एषा यानी यह गुफा, क्योंकि भाई गुहा शब्द की ये विशेषता बता रही है, यह यह गुफा स्वामिनः यानी स्वामी को सदा आह्वानं करोति, स्वामी का सदा आवाहन करती है। स्वामिन शब्द में नकारांत शब्द है, इसमें षष्ठी विभक्ति लगी है तो काकी के का अर्थ जुड़ रहा है, ऐसा उसने सोचा था। अगला प्रश्न है, किम विचार सिंह सहसा शृगाल से आह्वानं कुरु, क्या विचार करके सिंह अचानक से शृगाल का आवाहन करता है, बताइए क्या सोच करके? तो उत्तर है शृगालः बिले प्रविश्य में भोज्यम भविष्यति, शृगाल बिल में प्रवेश करेगा, मेरा भोज भोजन हो जाएगा। इति विचार, ऐसा विचार करके सह तस्य आह्वानम अकरोत्, वह उसका आवाहन करता है कि निश्चित ही ये गुफा अपने स्वामी को बुलाती है और शृगाल बिल में प्रवेश करके मेरा भोजन हो जाएगा, ऐसा विचार करके सह तस्य आवाहनम अकरोत्। ठीक है। सिंहस्य उच्च गर्जनेन किम भवति, सिंह के उच्च गर्जन के द्वारा क्या होता है? सिंह के उच्च गर्जन के द्वारा जो सर्वे प्राणिना, सारे जो प्राणी होते हैं कैसे हो जाते हैं, भयभीत हो जाते हैं। तो आप कहेंगे अन्य पशवः, अन्य सारे पशु भयभीता अभवन, भयभीत हो गए। शृगालः अपि, शृगाल भी दूरम पलायता, दूर भाग गया। ये आपके पूर्ण वाक्य के उत्तर बनते हैं। आगे लिखा है मंजूषातः उचितम अव्यय पदम चित्वा पाठांशम पूरयत। मंजूषा से उचित अव्यय पद को चुन करके आपको पाठ के अंश को पूर्ण पूर्ण करना था। अब आगे लिखा है अस्मिन बिले सिंह अस्ति इति तर्कयामि, इस इस बिल में सिंह है ऐसा तर्कयामि, तो इसमें क्या होगा, नूनम, निश्चय ही इस बिल में सिंह है ऐसा तर्क कर रहा हूँ, ऐसा मैं सही सोच रहा हूँ। तत् किम करवाणी, तो फिर क्या करूं, तो फिर क्या करूं। विचिन्त्य सोच करके स दूर स्थ, वह दूर स्थित होके रवम कर्तुम आरब्ध, रवम यानी आवाज को, शब्द को करना आरब्ध शुरू कर देता है। तो एवं ऐसा विचार करके, एवं विचिन्त्य इस प्रकार का विचार करके, भो बिल भो बिल, अरे बिल अरे गुफा, किम ना स्मरसि, क्या तुम्हें नहीं स्मरण है। यन्मया की, यत मया शब्द से मिलकर बना है यन्मया, यत मया की मेरे द्वारा, त्वया सह तुम्हारे साथ में समय क्रतो अस्ति, ऐसा शर्त रखी गई थी, ऐसी शर्त की गई थी कि यत की यदा जब अहम बाहतः प्रत्यागमिष्यामि, कि मैं जब बाहर से लौटकर प्रति आगमिष्यामि, जब मैं वापस लौटकर आऊंगा, तदा तब त्वं माम आकारयिष्यसि, तब तुम मुझको बुलाओगे। यदि त्वम अगर तुम माम ना आवाहयसि, अगर तुम मुझको नहीं बुला रही हो, तर्हि तो फिर अहम द्वितीय बिलम यास्यामि, तो फिर मैं द्वितीय बिल में चला जाऊंगा। तो इस प्रकार से ये अव्यय हमारे शब्द हमने इसमें पूर्ण कर दिए। अच्छा, अर्थ क्या निकलता है? यदि का मतलब अगर, हम्म, अधि का तो फिर, यदा का अर्थ क्या होता है? जब, तब, तदा का अर्थ क्या होता है? तब, नूनम का अर्थ होता है निश्चय, निश्चय या निश्चित ही, सह यानी साथ, एवं यानी इस प्रकार। ठीक है, तो ये आपके लिख भी लीजिए, क्योंकि अव्ययों के हमें अर्थ पता होना चाहिए, तो सही तभी जब अर्थ पता होंगे तभी आप उनका सही प्रयोग भी कर पाएंगे। चलिए अगला प्रश्न है, अधोदत्तानि वाक्यानि कथायाः घटनाक्रमेण योजयित्वा पुनः लिखत। नीचे दिए हुए वाक्यों को कथना कथा को घटनाक्रम के अनुसार योजित करके लगा करके फिर से लिखिए। अब यहाँ पे ये जो वाक्य है कथा के अनुसार नहीं लगे हैं, ऊंच ऊपर नीचे लिखे हैं कि कब कौन सी बात हुई, ये पहल, पहली बाद की बात को पहले लिख लिया और पहली बात को बाद में लिख दिया, है ना। कथा को क्रम के अनुसार लगाओ कि कौन सी घटना पहले हुई। तो अब हम पहले पढ़ते हैं, फिर उसके हिसाब से घटना के अनुसार हम लगाएंगे। सा क्या लिखा है? सह गुहायाम निगूढ़ो भूत्वा अतिष्ठत, वह गुफा में छुप करके बैठ जाता है। तो ये तो अभी बहुत बाद की बात है, पहले तो वो भूख से व्याकुल होकर घूम रहा था, उसको कोई जंतु नहीं मिला था खाने के लिए, तो ये बात पहले होगी। चलो देखते हैं क्या मिलता है। सह उच्चै वदति हे बिल यदि त्वां मां न आह्वयसि तर्हि अहं द्वितीयं बलं यास्यामि। वह जोर से कहता है कि हे बिल, अगर तुम मुझको नहीं आह्वान करोगी तो फिर मैं दूसरे बिल में चला जाऊंगा। तो अब ये तो बहुत बाद की बात हो गई है, है ना, ये तो अंत वाली बात हो गई है। देख, सिंह से उच्च गर्जन प्रतिध्वना सर्वे पशुआ भयभीता अवन, सिंह की उच्च गर्जना से सारे पशु भयभीत हो जाएंगे। तो फिर पहले वो बुलाएगा तब सिंह गर्जना करेगा, तो अब हमें एक क्रम पता चल रहा है। सह चिंतयति, वह सोचता है, नूनम सिंह बिलस्य अंतः स्थितः किम करवाणी, वह सोचता है कि निश्चित ही सिंह बिल के अंदर स्थित है, क्या करना, क्या करूं। तो ये तब सोचेगा जब उसने गुफा में सिंह को प्रवेश करते हुए पद चिन्हों को देखा। देखिए शृगालः आगत्य, श्रृगाल आकर के पश्यति देखता है, सिंह पद पद्धति गुहायाम प्रविष्टा। तो अब यहाँ ये पहले की बात हो गई, इसके बाद ये आएगी, है ना। चले क्षुधा।
सह इतः ततः भ्रमति सूर्यास्त समये च एकां गुहां पश्यति। भूख से व्याकुल होकर वह यहाँ वहाँ घूमता है और सूर्यास्त के समय में वो एक गुहा को देखता है। तो ये कहाँ की बात हो गई? ये सबसे पहले की बात हो गई है। अभी और देखेंगे इसकी और पहले की बात हुई क्या। कस्मिंचित वने एकः सिंह वसति स्म, तो ये और सबसे पहले की बात हो कि किसी वन में एक, सबसे पहले तो यही हुआ कि किसी वन में एक खरन खर नाम का सिंह रहता था, क्षुधा से व्याकुल होकर वो यहाँ वहाँ घूम रहा था। अब यहाँ पे देख लेते हैं, कदाचित भयाद बिलम ना वदति, निश्चित ही भय से बिल कभी नहीं बोलता है, ऐसा विचार करके सिंह शृगाल से आह्वानम अकरोत्। कदाचित उसने सोचा शायद भया, भय के द्वारा बिल ना वदती, मुझे, मैं बैठा हूँ ना बिल में, मैं इस गुफा में बैठा हूँ, इसलिए बिल शायद भय के कारण नहीं बोल रहा है, ऐसा विचार करके श्रृगाल का आह्वान करना शुरू कर देता है सिंह, ठीक है ना। तो चलिए पहला हमारा जो वाक्य बनेगा वो क्या बनेगा? कस्मिंचित वने एकः सिंह वसति स्म। क्षुधार्त सह क्या करता है? इतः ततः भ्रमति सूर्यास्त समय एक गुहाम अपश्यति। इसके बाद क्या होगा? फिर इसके बाद वो देखेगा कि एक कौन मिलेगी, गुफा मिलेगी, तो निगूढ़ो भूत्वा अतिष्ठत। शृगाल आगत्य पश्यति सिंह पद पद्धति गुहायां प्रविष्टा सः अचिन्त्यत नूनं सिंह बिलस्य अन्तः स्थितः किं करवाणि? सः उच्चैः वदति, हे बिल, यदि त्वं मां न आह्वयसि तर्हि अहं द्वितीयं बिलं यास्यामि। कदाचित् कदाचित् भयात् बिलं न वदति इति विचार्य सिंहः शृगालस्य आह्वानम् अकरोत्। सिंहस्य उच्च गर्जन प्रतिध्वनात् सर्वे पशवः भयभीता अभवन्। ठीक है, तो इस तरह से ये हो जाता है हमारा जो द्वितीय पाठ था, काफ़ी बड़ा था लेकिन कई चीज़ें थी इसमें, हमारे अव्यय शब्द बहुत सारे आए थे तो इनको भी अपन ने देख लिया, ठीक ना, हल करना भी हमने आपको बता दिया। अच्छा, ये सारे वीडियोस आपको देखिए Magnet Brains वेबसाइट पे ना बहुत आसानी से मिल जाएंगे, जैसे कि यूट्यूब पे मिल जाता है, लेकिन होता क्या है कि प्लेलिस्ट को जब ढूंढते हैं ना तो बड़ा दिमाग चक्कर खा जाता है। <laughs> ठीक है, कोई चीज़ बड़ी सरल भाषा सरल तरीके से मिल जाए ना तो पढ़ने में भी मज़ा आता है, नहीं तो आधा टाइम तो हम ढूंढने में व्यस्त हो गए और ऊपर से नोटिफिकेशन किसी गाने का दिख गया तो हम उसको देखने लगे। तो इसलिए वेबसाइट या ऐप का यूज़ कर लीजिए, पैसे तो लगने नहीं है। तो आप क्या करना है, आपको गूगल पे जाना है, Magnet Brains डॉट कॉम लिखना है तो वेबसाइट ओपन हो जाएगी, या ऐप डाउनलोड करेंगे, ओपन करेंगे तो इस तरह से एक्सप्लोर टॉप कोर्सेज जैसा आपको पेज दिख जाएगा। यहाँ आप इंग्लिश मीडियम में जाएंगे क्योंकि इंग्लिश मीडियम पढ़ रहे हैं, हालांकि हिंदी मीडियम भी शुरू हो चुका है, तो जो भी आपके आसपास पढ़ने वाले बच्चे हैं उन्हें बता दीजिए कि हिंदी मीडियम भी वीडियोज़ हिंदी मीडियम के बच्चों के लिए, स्टेट बोर्ड के लिए यहाँ पे Magnet Brains पे फ्री एजुकेशन दी जा रही है। सो भाई जो जिस क्लास में पढ़ता है सो अपने ढूंढ के बढ़िया पढ़ाई करो आप, ठीक है ना। यहाँ class 8 पे गए तो यहाँ class 8 की भाई प्लेलिस्ट आ गई, संस्कृत व्याकरण भी मिल रही है, एनसीईआरटी मिल रही है, तो एनसीईआरटी के टेस्ट पेपर चल रहे हैं, तो यहाँ जाओगे आपको चैप्टर वाइज वीडियोस मिल जाएंगे। पहले चैप्टर पढ़ लेना तब टेस्ट करना, नहीं तो समझ में नहीं आएगा फिर।
तो इस तरह से भाई वीडियो मिल जाएगा आपको। और जो हमारा Magnet Brains हिंदी चैनल है उसको भी सब्सक्राइब कर सकते हो आप फ्री में, कोई दिक्कत नहीं है। शेयर भी कीजिए, लाइक कीजिए और मिलते हैं Next Video में। हम अपने नए पाठ के टेस्ट पेपर को सॉल्व करेंगे जो कि है हमारा डिजी भारतम, उसका टेस्ट पेपर रिलीज़ करते हैं, उसके बाद में सॉल्यूशन करवाएंगे, ठीक है। तो मिलते हैं Next Video में, तब तक के लिए धन्यवाद।